Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग reproductive system का नेक्स्ट लेक्चर, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं physiology of menstruation. यहाँ पे अपने सिलेबस में केवल इतना वर्ड लिख दिया गया है physiology of menstruation, बट इसके अंदर एक्चुअली ये एक डिटेल टॉपिक है, ठीक है ना। तो समझेंगे इसको, menstruation को पूरा डिटेल में समझेंगे और फिर उसकी एक लास्ट में समरी करवाऊंगा मैं, जिससे कि पूरा का पूरा याद हो जाएगा अच्छे से। और एक चीज, इससे पहले ऊजेनेसिस जो करवाया है, अगर वो अच्छे से नहीं आता है तो ऊजेनेसिस के बहुत सारे टर्म इस लेक्चर में यूज होने वाले हैं, इसीलिए उसको पहले करवाया, थोड़ा डिटेल में करवाया, क्योंकि menstruation के अंदर ऊजेनेसिस के बहुत सारे टर्म इस्तेमाल होने वाले हैं। वहां पे जो हार्मोन्स का इस्तेमाल था हो रहे थे वो यहाँ पर होने वाले हैं। क्लियर है? कॉपी पेन ले लो यहाँ पर भी तुम्हें, क्योंकि साथ में एक शॉर्ट नोट्स बनाते चलोगे अपने हिसाब से बेटर रहेगा। पुराना अगर ऊजेनेसिस के नोट्स बना रखे हैं तो उसको भी सामने रख लो। अरे पढ़ा है ना, नहीं पढ़ा है देखो दिक्कत आएगी, नहीं पढ़ा है तो सीधी बता दूं मैं, ये डायरेक्ट समझने में प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। आओ स्टार्ट करते हैं फिर। तो menstruation हम सबको पता है menstruation क्या होता है। menstruation जो फीमेल्स में 28 डेज की साइकिल होती है, जिसको हम लोग हिंदी में, हिंदी सॉरी, जिसको हम लोग आम भाषा में पीरियड्स बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? पीरियड्स, है ना, कि गर्ल्स को पीरियड्स हो रहे हैं करके, उसी की बात हो रही है। उसकी पूरी प्रोसेस समझेंगे डिटेल में, कैसे होता है, क्या होता है, ठीक है। तो जब ये प्रोसेस आप समझ पाओगे तो उसमें होने वाला जो गर्ल्स को, कुछ गर्ल्स को पेन फील होता है, वो शायद आप लोग आज प्रॉपरली समझ पाएंगे किस तरह से सेल्स का टूटना होता है और क्यों पेन होता है। सारी बातें यहाँ क्लियर आएंगी। तो पेन वाली बात बेटा मैंने इसलिए बोली कि बहुत सारा आजकल मैं देखता हूँ चीज़ें आती हैं करके कि आ, उस टाइम का जो पेन होता है बहुत सारे उसको गर्ल्स का नाटक समझ लेते हैं, बट रियल में ऐसा होता नहीं है। यहाँ से चीज़ें आज क्लियर हो जाएंगी, आओ देखते हैं। तो इंट्रोडक्शन की बात करें अगर, ड्यूरिंग रिप्रोडक्टिव ईयर, ठीक है, इंट्रोडक्शन है। रिप्रोडक्टिव ईयर्स मतलब जब फीमेल का menstruation स्टार्ट हो जाता है, एक 11-12 की एज में फीमेल का menstruation स्टार्ट हो जाता है, ऊजेनेसिस में हमने डिस्कस किया था, ठीक है। जो नॉन प्रेग्नेंट फीमेल्स होती हैं, जो प्रेग्नेंट नहीं है, एग्जिबिट, उनके पास एक साइक्लिकल चेंजेस, साइक्लिकल चेंजेस मतलब साइक्लिकल, जैसे नहीं हमारा वीक क्या है, साइक्लिक है, संडे के बाद फिर मंडे, संडे के बाद फिर मंडे, तो ऐसी साइक्लिकल चेंजेस है। हम सबको पता है, थोड़ा बहुत आइडिया होगा कि 28 दिन की साइकिल होती है, हर एक 28 दिन के बाद है ना मेंसेस होते हैं, पीरियड्स होते हैं, ब्लीडिंग होती है, ठीक है। तो जो नॉन प्रेग्नेंट फीमेल्स हैं उनके पास मतलब उनकी बॉडी में एक साइक्लिकल चेंजेस होते हैं इन ओवरीज एंड यूट्रस। बेटा ध्यान रखेंगे, menstruation को कुछ लोग समझते हैं कि केवल और केवल क्या है, यूट्रस की प्रोसेस है केवल जो एंडोमेट्रियम लेयर का टूटना, ऐसा नहीं है, उसके साथ साथ ओवरी में भी कुछ प्रोसेस चल रही होती है, दोनों का कंबाइंड रहता है, ठीक है। इसीलिए यहां अंदर मैंने जो हेडिंग दी है फीमेल reproductive cycle दी है, फीमेल reproductive cycle. इसके अंदर दो साइकिल आती है हमारे पास, अभी हम देखेंगे, एक ओवरी के अंदर चलती है साइकिल हमारी और एक चलती है हमारी यूट्रस के अंदर, ठीक है ना। तो दो साइकिल चलती है, दोनों को साथ साथ देखना है, अदरवाइज क्वेश्चन आएगा तो फिर समझ में नहीं आएगा। Now each cycle takes, each cycle मतलब जो हर 28 दिन की साइकिल होती है, takes about a month. Reality यही है कि 28 दिन जो हम बोलते हैं, एक्चुअली एक प्रचलन में आ गया 28 दिन, नो डाउट अगर क्वेश्चन आएगा तो तुमको 28 दिन ही लिखना है, बट रियलिटी ये है कि एक लगभग महीना होता है और वेरी करता है थोड़ा सा ये, ठीक है। एंड इन्वॉल्व बोथ, लगभग महीने भर की साइकिल होती है और इसके अंदर दोनों चीजें होती हैं, oogenesis and preparation of uterus to receive a fertilized ovum. Important point. Oogenesis तो होती होती है, ऊजेनेसिस पढ़ चुके पहले हम लोग, और साथ साथ में हमारा जो यूट्रस होता है, फीमेल की बॉडी में जो यूट्रस होता है, थोड़ा सा याद दिलाऊं मैं, ठीक है, आगे इसका डायग्राम भी है, हिंट ले लेते हैं यहां से। इसकी तीन लेयर होती है, तो ये सबसे अंदर की लेयर होती है, ये जो सबसे अंदर की लेयर होती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंडोमेट्रियम, याद है ना, क्या बोलते हैं इसको हम लोग, एंडोमेट्रियम। बेटा आराम से बता रहा हूं क्योंकि यहां बच्चों को समझने में बहुत दिक्कत आती है और क्वेश्चन जब आया तो फिर और ज्यादा दिक्कत होती है। ये जो एंडोमेट्रियम होती है ये लेयर बनती है, ये लेयर बनी हुई है और ठीक है, इस मतलब ये एंडोमेट्रियम होती है, रियलिटी ये है, इस एंडोमेट्रियम के ऊपर कुछ ग्रोथ होती है, कुछ फर्दर और सेल्स की ग्रोथ होती है। मान लेते हैं ये सेल्स की ग्रोथ हो गई है, है ना। जैसे हम मान लें कि स्किन है, स्किन के ऊपर एक और लेयर चढ़ गई है थोड़ी सी मोटी सी, और ये जो स्किन थी जैसे ही पीरियड्स होते हैं तो ये जो लेयर होती है ये टूटती है, यहां से ब्रेक करती है, ब्रेक करेगी और ये पूरी लेयर यहां से, अब सोचो इमेजिन करो कि ऊपर से तुमको ये जो स्किन है इसको तोड़ा जा रहा है, बॉडी अंदर से तोड़ रही है नो डाउट, और तोड़ने के लिए क्या करेगी बॉडी, जैसे मान लो कोई चीज हथेली के ऊपर ऐसे चिपकी हुई है तो ये ऐसे श्रिंक करेगी, अंदर कॉन्ट्रैक्ट करेगी, तो ये ऊपर की खाल हट जाएगी। तो इसी तरह की प्रोसेस कुछ यहाँ होती है। ये जो बीच की लेयर होती है जिसे हम कहते हैं मायोमेट्रियम, इसके अंदर होते हैं कॉन्ट्रैक्शन, ये इस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट करती है तो जो ऊपर मतलब यहाँ पर जो इसके ऊपर की जो लेयर होती है ये लेयर टूट टूट के फिर बाहर आती है। दैट्स वाई पेन होता है, क्योंकि यहाँ पर जो ब्लड कैपिलरीज आ चुकी होती हैं, देखेंगे अभी डिटेल में, वो भी टूटना स्टार्ट करती हैं। ओके, तो ये एंडोमेट्रियम मायोमेट्रियम सबसे बाहर की लेयर क्या थी, पेरीमेट्रियम।
ठीक है, ये बेटा ये सब तुम्हारा वन मार्क्स क्वेश्चन कहां से आगे गिरेगा, बिल्कुल ध्यान रखना है, ये सब क्वेश्चन तुम्हारा बनते हैं। ठीक है, तो it takes about a month, एक महीने की साइकिल होती है, इसके अंदर oogenesis भी होती है और यूट्रस प्रिपेयर होता है। मैंने बताया ना, ये लेयर बनती है और टूटती है, यूट्रस प्रिपेयर होता है तो रिसीव अ फर्टिलाइजेशन, मतलब जब शादी हो जाती है और फीमेल जब प्रेग्नेंट होती है, प्रेग्नेंट तभी होती है जब ये एंडोमेट्रियम लेयर यहां पर क्या होगी, तैयार होगी, उसके ऊपर एक लेयर आ चुकी होगी, तभी आकर के जायगोट आके चिपक सकता है। लास्ट लेक्चर में इसके बारे में डिस्कस करेंगे, फर्टिलाइजेशन और पूरा टॉपिक वही है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। नाउ कुछ हार्मोन्स भी रोल प्ले करते हैं। Hormone secreted by the hypothalamus, anterior pituitary and ovaries. तीन जगह से हार्मोन छोड़े जाते हैं, कहां कहां से? Hypothalamus, anterior pituitary and ovary. Control the main events. यही मिल करके क्या है, जो मेन घटनाएं होती हैं इनको कंट्रोल करते हैं। कौन कौन सी ग्लैंड है? हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी और ओवरी। क्लियर होगी बातें। ओवरी, ओवरी के अंदर हम oogenesis पढ़ा था। oogenesis पढ़ते वक्त हम लोगों ने, अ, ईस्ट्रोजन, रिलैक्सिन, इनहिबिन वगैरह जो तमाम तरह के जो हार्मोन्स थे वो जो डिस्कस किए थे, याद है ना, वो बिल्कुल याद रखना है वो। ठीक है, आगे आते हैं। The ovarian cycle is a, ovarian cycle जो होती है, ओवरी मतलब जो ओवरी में चल रही है, ovarian cycle is a series of events in the ovary that occur during and after the maturation of an oocyte. Ovarian cycle क्या एक इवेंट है, ठीक है, जो होती है during and after the maturation of oocyte. Oocyte जब मैच्योर हो जाता है, है ना, पूरा ओजेनेसिस हमने पढ़ा था, मैच्योर होता है, फिर ओवुलेशन होता है, बाहर निकल के आता है, पूरी साइकिल है। खैर, यूट्रिन साइकिल, यूट्रिन यानी कि जो यूट्रस में हो रही है, इसी को हम लोग कहते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल। तो बच्चों देखो, यहां पर एक कंफ्यूजन पैदा हो सकती है कि मेंस्ट्रुअल साइकिल आ रहा है तो ओवरी साइकिल लिखें या मत ना लिखें। ओवरी साइकिल को नहीं लिखना है, लेकिन ओवरियन साइकिल की वजह से कुछ हार्मोन्स अप एंड डाउन होंगे, उनके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, इसीलिए मेंस्ट्रुअल साइकिल के साथ साथ ओवेरियन साइकिल को यहाँ साथ में डिस्कस किया गया है, जिससे कि जो हार्मोन्स के अगर क्वेश्चंस आ जाते हैं, कौन कौन से हार्मोन कब कैसे रेगुलेट कर रहे हैं, उसके आंसर आप लोग अच्छे से दे पाएंगे। ठीक है, तो मेंस्ट्रुअल साइकिल मतलब जो यूट्रस में हो रहा है मेन, ये वाली साइकिल, ठीक है, इसको हम कहते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल या यूट्रिन साइकिल। और जहां पे जो ओवरी में होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, ओवेरियन साइकिल। तो यहां ओवरी में जो होगा उसको हम लोग कहेंगे ओवेरियन साइकिल, जो एंडोमेट्रियम में होगा, जो यहां पे बार बार टूटेगा और जुड़ेगा, इसको हम लोग कहेंगे यूट्रस या यूट्रिन साइकिल और मेंस्ट्रुअल साइकिल। क्लियर होगी बातें? दो टाइप की साइकिल साथ साथ चलेंगी, देखेंगे अभी इसे। The uterine cycle is a concurrent series. Concurrent मतलब साथ में चलने वाली एक सीरीज ऑफ चेंजेस हैं, एक साथ किसके साथ चल रहे हैं? ओवेरियन साइकिल के साथ चल रहे हैं इन द एंडोमेट्रियम। और वो चेंज कहां हो रहे हैं? एंडोमेट्रियम लेयर में हो रहे हैं of the uterus to prepare it for arrival of fertilized ovum. जो ओवम से स्पर्म फर्टिलाइज कर गया है वो आकर के चिपकेगा ना, फिर जाके बच्चा जो बेबी होता है ग्रो करता है, तो उसके लिए अपने आप को यूट्रस प्रिपेयर कर रहा होता है। That will develop there until birth. और वो बेबी क्या होता है, जब तक जन्म नहीं हो जाता नौ महीने बाद तक, तब तक वो वहां पर ग्रो करता रहता है।
The general term female reproductive cycle, एक जो जनरल टर्म है कि फीमेल reproductive cycle इनकम्पासेस, इनकम्पासेस मतलब कवर करता है ovarian cycle and uterine cycle यानी कि मेंस्ट्रुअल साइकिल, और हमारे सिलेबस में मेंस्ट्रुअल साइकिल को स्पेशली फोकस किया गया है। But uterine cycle, ovarian cycle बेटा साथ में पढ़नी पड़ेगी, अदरवाइज मेंस्ट्रुअल साइकिल पूरी तरीके से क्लियर नहीं होगा। क्लियर है बातें? अगर पूरा याद हो जाता है, 5 नंबर में आता है तो दोनों साथ में लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। मेंस्ट्रुअल साइकिल का पूरा लास्ट में मैं एक, अ, ब्रीफिंग कर दूंगा, समरी कर दूंगा, उसको भी लिख सकते हो। क्लियर है? अब सबसे पहले यहाँ पे कुछ बातें आने वाली है हार्मोन। क्वेश्चन तुम्हारा यहाँ हार्मोन से आ सकते हैं, इसीलिए हार्मोन्स को साथ लेके चल रहे हैं हम लोग। गोनेडोट्रोपिन हार्मोन, जो जैसे कि हमने स्पर्मेटोजेनेसिस में देखा था जीएनआरएच, ठीक है ना, ओजेनेसिस में देखा था, तो वैसे ही गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन जीएनआरएच है ना, नाम तो पढ़ चुके हैं पहले हम लोग। कौन सिक्रीट करता है ये? हाइपोथैलेमस सिक्रीट करता है और ये कंट्रोल करता है ovarian and uterine cycle. 1 marks question बेटा तुम्हारा यही हो गया। कौन सा हार्मोन है जो हाइपोथैलेमस से निकलता है और आ, दोनों, आ, दोनों ओवेरियन साइकिल और यूट्रिन साइकिल कंट्रोल करता है, तो कौन सा हो जाएगा? जीएनआरएच। क्लियर हो गया? ठीक है, आगे आते हैं। अब घटनाएं कैसे कैसे हो रही हैं देखो बेटा, फिर बता रहा हूं मैं। मैंने कहा कॉपी पेन लेके बैठे हो, बैठे हो नहीं बैठे हो, उसका कारण बता रहा हूं मैं, ठीक है। पानी वानी पी के बैठ लेना, थोड़ा लेक्चर लंबा भी रहेगा, इसलिए बता रहा हूं बेटा। जैसे मैं, जैसे मैं यहां लिख रहा हूं G N R H stimulate the release of follicular stimulating hormone, तो तुम अपनी कॉपी लेके बैठो और यहां लिखो जीएनआरएच। मेरा ही नहीं बेटा, एक बात ध्यान रखो, इस पूरे यूट्यूब में जो भी टीचर तुमको पढ़ा रहा है, किसी भी टीचर का देख रहे हो, मेरा देख रहे हो, मतलब कहीं से भी कोई भी नॉलेज गेन कर रहे हो तो उसको एक कॉपी लेके बैठना जरूरी है। उससे क्या होता है, तुम्हारी सेल्फ नॉलेज बढ़ती है, ठीक है ना, और कुछ ना कुछ गेन करते हो। कोई भी टीचर से पढ़ रहे हो, किसी से पढ़ रहे हो, उस पर शॉर्ट नोट पक्का बनाओ, ठीक है। कोई टीचर की नॉलेज कम ज्यादा हो, नॉलेज सबके पास बराबर होती है, आप टीचर के समझाने में थोड़ा सा पैटर्न में अंतर होता है, तो कोशिश ये करनी कि आप किसी टीचर से कितना गेन कर पा रहे हो। गेन करने के लिए आपको, जैसे मान लो मैं पढ़ा रहा हूं तो अच्छा जीएनआरएच स्टिमुलेट कर रहा है एफएसएच को, तो मैं ऐसे लिखूंगा जीएनआरएच एफएसएच, और ये क्या कर रहा है, स्टिमुलेट। हो गया शॉर्ट नोट खत्म। लेकिन अगर मैं डायरेक्ट इसको कर दूंगा तो क्या है कि कई बार कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है। जब आप ये काम यहां से डायरेक्ट साथ साथ करते चलेंगे ना इस तरीके से, यूं हो जाएगा। कई बार क्या होता है डायरेक्ट लिखने में चीजें समझ में नहीं आता, अरे जीएनआरएच क्या था, अरे ये क्या था, क्योंकि इस पॉइंट में ये वाला पॉइंट मेंशन नहीं है कि ये हाइपोथैलेमस से आया है। तो तुम लोग लिख सकते हो जीएनआरएच फ्रॉम हाइपोथैलेमस। इस तरीके से शॉर्ट नोट। अब देखो आगे मैं साथ साथ बनाता चलता हूं, जो मैं बोलता हूं ना कि कॉपी पेन लेके बैठो पक्के से, तो मेरे लेक्चर्स में अगर कॉपी पेन लेके बैठे हो और शॉर्ट नोट बनाते हुए चल रहे हो, उसके बाद तुमको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, ठीक है। अब आगे देखते हैं। And luteinizing hormone from the anterior pituitary, FSH and LH कहां से? From anterior pituitary gland. Short form डाल लिया, ये तुम्हें याद है तो एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड पूरा लिख लिया। ये कहां से आ रहे हैं, तो दोनों चीजें याद हो रही है। अच्छा, एफएसएच एलएच, ये जब जो हार्मोन वाला चैप्टर जब हम लोग पढ़े हैं या पढ़ें, तुम लोग पढ़ोगे, ठीक है ना, तो वहां पर ये चीजें क्लियर होंगी, कौन सी ग्लैंड कौन सा हार्मोन छोड़ रही है, तो ये ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएगा, सीधा हार्मोन लिख सकते हैं हम लोग यहाँ पर। अब आगे आते हैं, FSH stimulate follicular growth while LH stimulate the further development of the ovarian follicle, ठीक है, इनिशिएट करती है फॉलिकुलर ग्रोथ। तो एफएसएच ये क्या करती है, शुरुआत कर रही है। फॉलिकुलर मतलब वो जो सेल है अपना, है ना, फॉलिकुलर जो अपना, जिससे अपना oocyte वगैरह जो बन रहे हैं, ठीक है, फॉलिकुलर ग्रोथ। और एलएच क्या है, डेवलपमेंट, मतलब शुरुआत हो चुकी है, अब आगे डेवलपमेंट करना है ना, ग्रो करना है। तो बेटा यहां पे जो मैं इस तरह से नोट्स बना दे रहा हूं, डेवलपमेंट ऑफ फॉलिकुलर ग्रोथ, जो शुरुआत से मैं चिल्लाता आता था, ये मैं एक्चुअली इसलिए और बता दे रहा हूं कि कुछ कमेंट्स आए हैं बच्चों के कि सर थोड़ा सा डिटेल हो रहा है, डिटेल नहीं हो रहा बेटा। बेटा बिना डिटेलिंग के एक तो समझ में नहीं आएगा। डिटेलिंग में से आपको इस पूरा पैरा ना लिख के अगर आप इस तरह से बना के लिखेंगे तो आपको पूरे नंबर भी मिलेंगे और जल्दी याद भी होगा। अब आगे आते हैं, both FSH and LH stimulate the ovarian follicle to secrete estrogen, ठीक है ना। अब हम्म, यहां लिख सकते हो इस तरीके से, यहां बना लोगे, क्या है इनिशिएट, क्या है स्टिमुलेट, किसको स्टिमुलेट करते हैं, फॉलिकल को। किसको स्टिमुलेट करते हैं, फॉलिकल को। Stimulate follicle, ovarian follicle to secrete estrogen. तो यहां पे थोड़ा सा इसको रेक्टिफाई कर देता हूं बेटा, समझते हैं ना, स्टिमुलेट फॉलिकल, या इसको यहां पर मैं हटा दूं, ईस्ट्रोजन, फॉलिकल ईस्ट्रोजन क्या हार्मोन तो अंडरस्टूड है, फॉलिकल स्टिमुलेट हुए तो क्या रिलीज हुआ, ईस्ट्रोजन। ईस्ट्रोजन जो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, ठीक है, फीमेल reproductive cycle में। आगे आते हैं, LH stimulate the theca cells. Theca cells याद आए, थेका सेल्स एक आउटर बाउंड्री थी हमारे पास of a developing follicle to produce androgen. अब एलएच की बात कर लेते हैं यहां पर, ठीक है। देखो जब पहली बार बनाओगे तो हो सकता है खिचड़ी हो जाए, फिर वापस से इसको अलग पेज पे नया बना लो।
क्या है ये? टू प्रोड्यूस एंड्रोजन है ना, हम्म, एंड्रोजन थेका सेल्स। थोड़ा जगह कम है, तुम लोग थोड़ा सा बड़े पे लिखना, stimulate theca cells to produce androgen. ठीक है, आगे आ जाओ। Under the influence of FSH the androgens are taken up by the granulosa cells of, ठीक है, अब होता क्या है, एफएसएच के रिस्पॉन्स में जो एंड्रोजेंस होते हैं वो आ, कौन ले ले रहा है, ग्रेनुलोसा सेल्स उसको अपने अंदर ले लेते हैं एंड उसको कन्वर्ट कर देते हैं ईस्ट्रोजेंस, क्योंकि ईस्ट्रोजेंस का बहुत ज्यादा रोल रहता है। और ये एंड्रोजन ईस्ट्रोजन वाला कॉन्सेप्ट सेकेंड ईयर में जब हम लोग फार्माकोथेरेप्यूटिक्स पढ़ेंगे बेटा, वहां पर ये एक कॉन्सेप्ट आएगा, बीमारी है एक फीमेल्स में होती है, एंड्रोजन का लेवल बढ़ जाता है किसी कारणों से, तो फिर प्रॉब्लम क्रिएट होती है, ठीक है ना। तो वो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, ईस्ट्रोजन में, ठीक है। इस पॉइंट को नहीं भी लिखेंगे तो भी चल जाएगा। आगे आते हैं, at mid cycle LH triggers ovulation and the promote formation of corpus luteum. अब यहां पर एक लाइन कर लोगे, एलएच क्या कर रहा है, ट्रिगर ओव्यूलेशन, ट्रिगर ओव्यूलेशन मतलब कि ओव्यूलेशन कराने में, ओव्यूलेशन वर्ड तो पता है ना, हम लोग पढ़ा था ओव्यूलेशन क्या होता है, रप्चर ऑफ ग्राफियन फॉलिकल, और उसके अंदर से ओवम बाहर निकल आता है। उसमें कौन रोल प्ले कर रहा है, एलएच अपना रोल प्ले कर रहा है। तो बेटा बात समझ में आ गई ना, अब इसमें ज्यादा जो होगा ऐड करता रहूंगा। इस तरीके से जब आप प्रिपेयर करेंगे तो चीजें बहुत बेटर तरीके से प्रिपेयर हो जाएंगी, और जब आप खुद अपना लिख के प्रिपेयर करेंगे तो आपको याद रहेगा। आगे आते हैं, ठीक है, and promote the formation of corpus luteum. Corpus luteum का कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे अभी, जहां हमारा ग्राफियन फॉलिकल होता है जिसके अंदर से ओवम निकल जाता है, वो बाद में कॉर्पस ल्यूटियम में बदल जाता है। Uh, stimulated by LH, the corpus luteum produces secreted estrogen, progesterone, relaxin and inhibin. तो यहां पर एक अलग सा पॉइंट बना सकते हैं, यहाँ एक पॉइंट हो गया, फिर यहां पे एक अलग सा पॉइंट दे देंगे कॉर्पस ल्यूटियम, ठीक है, stimulated by LH, stimulated by LH, LH के द्वारा स्टिमुलेट किया जा रहा है, उकसाया जा रहा है कि तुम रिलीज करो, क्या रिलीज करो, ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, रिलैक्सिन, हार्बिन, है ना, ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, रिलैक्सिन और इनहिबिन, पूरा लिख लेना, मैंने शॉर्ट में, शॉर्ट में कर दिया। तो इस तरीके से ये, ये जो तुम्हारे पॉइंट है ना ये, अब इसी को तुम याद है ना, दिमाग में छप जाएगा, एग्जाम में लिखा हो corpus luteums are stimulated by luteinizing hormones, ठीक है ना, ठीक है, to release oestrogen, progesterone, relaxin और इनहिबिन। बात समझ में आ रही है? एटलीस्ट सिक्स डिफरेंट ईस्ट्रोजन, बेटा ईस्ट्रोजन फीमेल्स के लिए बहुत जरूरी होते हैं, तो यहाँ पे मैं उसका जिक्र भी कर रहा हूँ क्योंकि एज ए फार्मासिस्ट तुमको थोड़ा इसका नॉलेज भी होना चाहिए, ठीक है। यहाँ तक एक्चुअली कहानी हमारी खत्म हो जाती है। अब मैं मैम बात कर रहा हूँ थोड़ा सा, ये जो ईस्ट्रोजन रिलीज किए करवाए जा रहे हैं ये बॉडी के अंदर फीमेल की, वो एट कितने हैं, सिक्स टाइप के होते हैं। ये कहानी थोड़ी सी खत्म हो गई हमारे, हार्मोन्स कौन क्या रोल प्ले कर रहा है, ठीक है, कहानी खत्म हो गई, किसने क्या क्या काम करवाया। अब जो ईस्ट्रोजन बना है ना वो बॉडी में छह टाइप के होते हैं। कितने टाइप के होते हैं? दे हैव, ठीक है, सिक्स टाइप के हैं जिनको अभी तक आइसोलेट, आइसोलेट मतलब अलग किया गया है, निकाल के चेक किया गया है कि हाँ छह टाइप के ईस्ट्रोजन बॉडी में पाए गए हैं। फ्रॉम कहां से निकाला गया? From the plasma of human female, blood से निकाला गया, ब्लड को लिया गया, उसके प्लाज्मा से निकाल करके हार्मोन को चेक किया गया। But only three are present in significant quantity. Significant मतलब अच्छी खासी मात्रा में बॉडी में मौजूद होते हैं, केवल तीन। कौन कौन से? Beta oestradiol, oestrone and oestriol, ठीक है, तीन अच्छी खासी क्वांटिटी में मौजूद होते हैं। ओके, आगे आते हैं। ये बेटा कुछ चीजें ऐसी हैं जो तुमको सेकंड ईयर में बहुत हेल्प करेंगे, फिर बता रहा हूँ ये हार्मोन्स वगैरह बड़ा खेल रहेगा थोड़ा सा, ठीक। In a non pregnant women the most abundant oestrogen is beta oestradiol. ये वन मार्क्स क्वेश्चन जो अगर डीप से आया कि नॉन प्रेग्नेंट वुमेन में सबसे ज्यादा मात्रा में कौन सा ईस्ट्रोजन पाया जाता है, beta oestradiol, which is synthesized from cholesterol in the ovaries. देखो कोलेस्ट्रॉल से बनता है ये, किससे बनता है? कोलेस्ट्रॉल से, ठीक है। तो ये दो पॉइंट अगर नहीं भी लिखते हो तो चल जाएगा। मेन हमारा क्या था, हार्मोन्स कैसे क्या है, तो उसका एक शॉर्ट चार्ट तुम्हारा इस तरीके से ये प्रिपेयर होता है। और इसी टाइप से reproductive cycle या मेरे लेक्चर्स को कोशिश करना है, अगर तुम्हें कोई लेक्चर लगता है बहुत लंबा है तो उसको इस तरीके से शॉर्ट करना है तुमको, ठीक है। अब मैं ऐसा चार्ट नहीं बनाऊंगा, ये समझा दिया मैंने तुम लोगों को, ठीक है। तो टॉपिक क्या हो गया हमारा, फिर से hormonal regulation of the female reproductive cycle, किस किस हार्मोन्स ने क्या क्या किया। अब इसमें जो तमाम बातें आई हैं, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ठीक है, कॉर्पस ल्यूटियम, ये सब हम पहले पीछे पढ़ चुके हैं ऊजेनेसिस में, पढ़ा है ना, ठीक है। अरे पढ़ा है, हाँ, मुंह तो हिला दिया, याद है कि नहीं है? आ जाओ इधर पे, पढ़ो बेटा पढ़ो। फंक्शंस ऑफ हार्मोन, अब जितने भी हार्मोन्स है ना उनके फंक्शंस इंपॉर्टेंट है, ये हम लोगों ने वहां पे पढ़ रखा है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा फटाफट रिवाइज करवा रहा हूं मैं, ठीक है। कहां पढ़ रखा है, जो अपना हार्मोन वाला चैप्टर है उसके अंदर उसके फंक्शन है। तो ईस्ट्रोजन का मेन काम क्या है, ईस्ट्रोजन क्या करता है, ईस्ट्रोजन क्या है, development and maintenance of female reproductive structures, ये कर लेंगे। Development and maintenance of female के जो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स हैं, secondary sex characteristics and the breast, ठीक है। रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर कौन कौन से आ गया तुम्हारा, ओवरी, यूट्रस, फैलोपियन ट्यूब वो पूरा आ गया। सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर क्या क्या आ गया है? सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर के अंदर क्या क्या आता है? Adipose tissue, distribution of adipose tissues in the breast. जो ब्रेस्ट होती है उसमें एडिपोज टिश्यूज का डिपॉजिट करवाना, ठीक है। पेट जो एब्डोमेन होता है, है ना, फीमेल्स का थोड़ा सा जो स्टमक रहता है, देखा होगा अगर फीमेल्स कितनी भी स्लिम हो जाती हैं, ठीक है, लेकिन उनका जो नेवल पॉइंट होता है, नाभि होता है, उसके आसपास कितनी भी स्लिम हो जाएंगी वहां फैट सा रहता है, ठीक है। वो जो अगर एक बॉय, एक जो मेल है, अगर वो पतला है तो वहां पर उसके, अ, नाभि के आसपास फैट नहीं रहता है, स्किन अलग से समझ में आती है, लेकिन फीमेल्स कितनी भी स्लिम हो जाएंगी वहां पे फैट रहता है बिकॉज ऑफ दिस। हाँ, वो स्लिम रहती है लेकिन उसके आसपास नाभि के आसपास के एरिया में क्या रहेगा, फैट रहेगा। Abdomen, mons pubis, mons pubis पता है क्या एरिया है जहां प्यूबिक हेयर पाए जाते हैं। हिप्स है ना, फीमेल्स जो होता है जनरली उनके हिप्स पे फैट रहता है ज्यादा, ठीक है। वॉइस पिच, फीमेल की वॉइस पतली होती है आवाज। ब्रॉड पेल्विस, पेल्विस क्या होता है याद है? Pelvis, broad pelvis and pattern of hair growth on the head and body. शरीर पे किस तरह से बॉडी का हेयर ग्रोथ होगा उसको भी डिसाइड करता है बेटा। ब्रॉड पेल्विस, इसका भी बता दूं मैं एक थोड़ी सी ये बात। पेल्विस पता है ना क्या होता है, जो ये जो हिप वाला पार्ट होता है, मैं दिखा देता हूं तुम लोगों को फटाफट, याद आ जाएगा तुम लोगों को स्ट्रक्चर, ठीक है ना। इसे प्यूबिक सिम्फाइसिस भी कहते हैं, ये देखो, ठीक है, फीमेल पेल्विस। अब बेटा यहाँ पे ये मेरे ख्याल से तुम लोगों को दिख रहा होगा, तो ये जो पार्ट है ना ये, ये ब्रॉड हो जाता है। तो तुम लोगों ने कई बार ये देखा होगा कि फीमेल्स का जो ये वाला पार्ट होता है कमर के नीचे वाला, वो थोड़ा सा ब्रॉड रहता है, चौड़ा रहता है कंपेयर टू मेल। एक एज के आने के बाद वो ऑटोमेटिक 15-16 की एज पे आते आते थोड़ा सा ब्रॉड हो जाता है, चौड़ा हो जाता है। उसका बेटा रीजन यही है क्योंकि फ्यूचर में जाकर के फीमेल को बेबी कैरी, कैरी करना है। अब बेबी कैरी करने के लिए क्या चाहिए, जगह, स्पेस चाहिए। तो वो कुदरत है कि हार्मोन्स क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा फैला देते हैं, तो ऑटोमेटिक उनका जो हिप वाला पार्ट होता है वो फैल जाता है। और प्लस जिस समय बेबी हो रहा होता है उस समय और ईस्ट्रोजन रिलीज होता है तो वो और थोड़ा सा फैल जाता है, ठीक है ना। और ये इसी फीमेल, अ, फीमेल पेल्विस कह लो या प्यूबिक सिम्फाइसिस कह लो, ठीक है ना। जब प्यूबिक सिम्फाइसिस ये वाला पार्ट है, इसी के अंदर है ना ये वाला पार्ट, देखो ये वाला पार्ट जो है, ठीक है ना, प्यूबिक सिम्फाइसिस लिखा हुआ है। तो यहां पर हम लोग देखेंगे करके कि ये वाला पार्ट जो होता है थोड़ा सा, अ, जिस समय डिलीवरी होती है थोड़ा सा खिंच जाएगा, ये जो रिलैक्सिन हार्मोन निकलेगा ना वो इसको लूज करवा देगा थोड़ा सा, जिससे कि बेबी की डिलीवरी आराम से हो सके। तो प्यूबिक सिम्फाइसिस याद रखेंगे, डायग्राम दिखा दिया मैंने, ठीक है ना, इसलिए दिखा दिया क्योंकि अभी ये सब टर्म आने वाले हैं और कोई वजह नहीं है। आगे आते हैं, ठीक है।
तो बात समझ में आ गई, ब्रॉड पेल्विस का क्या मतलब है, ठीक है, and pattern of hair growth ये हो गया। इंक्रीज प्रोटीन एनाबॉलिज्म, प्रोटीन का एनाबॉलिज्म, एनाबॉलिज्म कैटाबॉलिज्म, एनाबॉलिज्म मतलब जुड़ना, प्रोटीन बनना बहुत ज्यादा मात्रा में स्टार्ट हो जाती है, including the building of strong bones, और साथ साथ में ये बोन्स को भी स्ट्रॉन्ग करवाता है, जरूरी है। Lower blood cholesterol level which is probably the reason that women under age. ये क्या करता है, देखो ये बहुत काम की चीज है। ईस्ट्रोजन की वजह से जो फीमेल्स होती हैं उनकी बॉडी का जो ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल है वो हमेशा क्या रहता है, कम रहता है। और यही वजह है probably the reason that women under the age 50, 50 से नीचे जो वुमेन्स होगी, 50 के बाद मेनोपॉज हो जाता है, ईस्ट्रोजन रहता नहीं बॉडी में ज्यादा, तो उनको दिक्कत आ सकती है। 50 के नीचे जो वुमेन है उनको कोरोनरी आर्टरी डिजीज या फिर यूँ कह ले हार्ट की प्रॉब्लम नहीं होती है, है ना। तो एक कहावत है, कहावत नहीं, एक तरह का वो चलता है, मीम कह लो या वो है ना, एक वो एक तरह का जोक चलता है कि औरतें या फीमेल्स होती हैं वो रो लेती हैं, इसीलिए उनका मन हल्का हो जाता है, तो उनको हार्ट प्रॉब्लम नहीं होती है। सुना होगा शायद इस टाइप का। <laughs> ठीक है, तो एक्चुअल में रीजन ये है बेटा, ईस्ट्रोजन उनकी बॉडी में होता है जिसकी वजह से उनको हार्ट प्रॉब्लम नहीं आती जल्दी। ठीक है, क्लियर है बातें। और एक मेल को हार्ट प्रॉब्लम आ जाती है। ठीक है, तो साइंस पढ़ रहे हो तो जितने भी दकियानुसी बातें उनसे बाहर निकलना हमारा काम बनता है। और आगे जाके फार्मासिस्ट बनोगे तो एक सोसाइटी के लिए भी रिस्पॉन्सिबल बनना है तुम लोगों को, तो सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। ठीक है ना, ये, ये चीज़ें अलग है, वो चीज़ें अलग है। आगे आते हैं, functions of progesterone. Oestrogen clear हो गया। Progesterone it is secreted by cells of the corpus luteum. Corpus luteum clear है, मैंने कहा था ना, अब मैं आपस यहाँ पे ही बताऊँगा, लेकिन ऊजेनेसिस में बता चुका हूं मैं। इट कोऑपरेट्स विद ईस्ट्रोजन, ठीक है, ईस्ट्रोजन के साथ मिलके prepare and maintain the endometrium for implantation of a fertilized ovum. Implantation का मतलब, ठीक है, इंप्लांटेशन का मतलब क्या है, थोड़ा सा जिक्र बता दूँ मैं, फिर से डायग्राम बनाना पड़ेगा मेरे को। ठीक है, ये यहाँ पर जो जायगोट आता है, ये जायगोट आकर के ना यहाँ पे चिपकेगा, इससे चिपकने में हेल्प करता है, फिर ये बाद में बड़ा सा हो जाता है, इसके अंदर बेबी होता है। तो ये जायगोट है, जायगोट का इस एंडोमेट्रियम लेयर से चिपकना, चिपक जाना, that is called implantation. Implantation क्यों कहते हैं? क्योंकि ऐसा लगता है कि ऊपर से लेयर कवर कर दी गई है, जिसको कि हम नेक्स्ट लेक्चर में अच्छे से समझेंगे। ठीक है, फर्टिलाइज्ड ओवम, फर्टिलाइज्ड ओवम को ही हम लोग क्या बोलते हैं, जायगोट बोलते हैं। It also prepare the mammary glands for milk secretion, है ना। जिस समय 9 मंथ, अ, बेबी हो रहा होता है तो उस समय 9 महीने मेमोरी ग्लैंड्स को प्रिपेयर करता है डिलीवरी होने के बाद, जिससे कि उन ग्लैंड से मिल्क निकल सके। High levels of progesterone also inhibit secretion of G N R H and L H. अब जब प्रोजेस्टेरोन लेवल हाई है, इसका मतलब फीमेल प्रेग्नेंट है, तो हमें गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन की जरूरत नहीं है, हमें नए फॉलिकल बनाने की जरूरत नहीं है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन की जरूरत नहीं है जो कि रप्चर करता है, याद आ रहा है, रप्चर करवाता है ग्राफियन फॉलिकल को, तो इनकी जरूरत नहीं है, तो ये इनको क्या कर देगा, रोक देगा उन 8-9 महीने के लिए, 9 महीने के लिए, जब तक फीमेल प्रेग्नेंट होती है। अब रिलैक्सिन, जो रिलैक्सिन हार्मोन है, the small quantity of relaxin produced by corpus luteum, थोड़ी सी अमाउंट कॉर्पस ल्यूटियम की तरह प्रोड्यूस कर, की जाती है ड्यूरिंग ईच मंथली साइकिल। अब बात को समझना, होता क्या है, फीमेल, फिर यहाँ बना देता हूँ मैं, तीन लेयर। जो ये बीच की लेयर होती है ना, ये बीच की जो लेयर है इसमें ना हलचल रहती है, मोशंस रहते हैं। मोशंस रहने की वजह से एंडोमेट्रियम में क्या रहेंगे, मोशंस रहेंगे, कॉन्ट्रैक्शन रहते, थोड़ा थोड़ा होता रहता है, मोशंस रहते हैं। और एंडोमेट्रियम में अगर मोशंस बने रहेंगे, हलचल बनी रहेगी, तो जो जायगोट आ रहा है उसको यहाँ पे अटैच होने में ना दिक्कत आती है। तो इसको क्या होना, रिलैक्स होना चाहिए। क्या होना चाहिए, रिलैक्स होना चाहिए। ठीक, अब समझो बात को। The small quantity of relaxin produced by corpus luteum, जो कॉर्पस ल्यूटियम द्वारा प्रोड्यूस की जा रही है during each monthly cycle, it relaxes the uterus. अच्छा, रिलैक्सिन को कौन प्रोड्यूस कर रहा है, corpus luteum. Relaxin produced by, इतनी लाइन भी याद रखो, काफी है। Uterus, relaxin, it relaxes the uterus by inhibiting the contraction of myometrium. Myometrium में जो कॉन्ट्रैक्शन चल रहे थे, है ना, मायोमेट्रियम में जो कॉन्ट्रैक्शन हो रहे हैं उसको क्या करता है, रिलैक्स कर देगा, जिससे कि एंडोमेट्रियम शांत हो जाती है, जिससे कि जाइगोट आकर के चिपक सके। ठीक, अब during pregnancy the placenta produce much more relaxin, placenta बन जाता है प्रेगनेंसी अगर हो गई है, ठीक है, थोड़ा सा तो इसने निकाला रिलैक्सिन, शांत कर दिया, जाइगोट आकर चिपक गया, जाइगोट आकर चिपक गया तो प्लेसेंटा भी बन गया। प्लेसेंटा समझते हो ना, वो जो पॉइंट होता है जहां से बच्चा मदर का अटैचमेंट रहता है, प्लेसेंटा होता है, ठीक है, वो प्लेसेंटा और ज्यादा रिलैक्सिन रिलीज करता है and it continues to relax uterine smooth muscle. और ये इतना ज्यादा प्रोड्यूस करता रहता है प्लेसेंटा लगातार अगले नौ महीने तक कि मायोमेट्रियम को, मायोमेट्रियम के अंदर कॉन्ट्रैक्शन पैदा होने नहीं देता है, क्योंकि मायोमेट्रियम में अगर कॉन्ट्रैक्शन पैदा हो गए तो एंडोमेट्रियम टूट जाएगी और ऐसी स्थिति में बच्चा गिर जाएगा, जिसे हम अबॉर्शन कह देते हैं या गर्भपात कह देते हैं, हो जाता है, ठीक है ना। तो ये कमी होती है इन्हीं हार्मोन्स की, तो कई बार इंजेक्शन वगैरह लगते हैं फीमेल्स को, जिनके कई बार ऐसा होता है ना, दो दो तीन तीन महीने के बेबीज होते हैं और बच्चे गिर जा रहे हैं, बच्चा नहीं हो पा रहा है, उस स्थिति में यही कंडीशंस आती हैं सारी। तो ये थोड़ा सा टर्मिनोलॉजी तुम्हें पता होना चाहिए यहाँ पर। तो मायोमेट्रियम को शांत करना किसका काम है, रिलैक्सिन का काम है, ठीक है। अब रिलैक्सिन समझ गया क्या काम कर रहा है, ये कहीं ना कहीं इंप्लांटेशन में हेल्प कर रहा है, ठीक है, और बाद में प्लेसेंटा रिलीज कर रहा है, जो पूरे नौ महीने जो बच्चा बेबी जुड़ा हुआ है उसको वहां से हटना नहीं है, चिपकना, जो चिपका हुआ है अगर वो छूट गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी, तो उसको शांत रखता है। अब इसके अलावा at the end of pregnancy, जब प्रेगनेंसी लास्ट आ गया है, उस समय क्या होना है, उस समय डिलीवरी करवानी है, ठीक है, उस समय क्या करवानी है, डिलीवरी करवानी है। तो अब at the end of pregnancy relaxin also increases the flexibility of pubic symphysis, ये वही प्यूबिक सिम्फाइसिस है, ठीक है, and may help dilate the uterine cervix, ठीक है। ये क्या करता है, इसको एक मिनट फोन आ गया किसी का, इसको रख देता हूं मैं, ओके। अब देखो, ठीक है, at the end of pregnancy relaxin also increases the flexibility of pubic symphysis, pubic symphysis की फ्लेक्सिबिलिटी को इंक्रीज करवा दे रहा है, ठीक है। ये जो हमारा प्यूबिक सिम्फाइसिस है इसकी फ्लेक्सिबल हो जाता है, ये ये ऐसे करके मूव कर सकता है, जिससे कि जब बेबी बाहर निकलेगा तो स्पेस मिल जाता है, ठीक है। बात क्लियर हो रही है?
ओके, आगे आते हैं अब। हम्म। ओके, डायलेट मतलब फैलाना, ठीक है। It, uh, flexibility of pubic symphysis and may help dilate the uterine cervix, और साथ साथ में यूट्रस और उसके नीचे सर्विक्स वाला पार्ट होता है उसको भी रिलैक्स करके फैला देता है। Both of which ease delivery of the baby, जिसकी वजह से क्या होता है, बेबी की डिलीवरी आसान हो जाती है। यानी कि हम कह सकते हैं, अ, डिलीवरी के समय एक तो ये वाली बोन्स जो प्यूबिक सिम्फाइसिस है ये थोड़ी फैल जाती हैं, और जो यूट्रिन और सर्विक्स की जो मसल्स हैं ये बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल हो जाती हैं। जैसे एक रबड़ के अंदर लचीलापन आता है, वैसे इन मसल्स के अंदर भी लचीलापन आ जाता है, जिससे कि बेबी आराम से बाहर आता है, ठीक है ना। तो जब बेबी बाहर आता है तो कुदरत नेचुरल या कुदरती तौर पे, नेचुरल तौर पे फीमेल की बॉडी का वो पार्ट जहां से बेबी को बाहर आना है वो ऑटोमेटिक फ्लेक्सिबिलिटी रबड़ की तरह फ्लेक्सिबल हो जाता है और बेबी बाहर आता है। फिर ये रिलैक्सेशन खत्म हो जाता है तो बॉडी पार्ट वापस नॉर्मल हो जाते हैं, उनके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी खत्म हो जाती है। Function of inhibin, it is secreted by granulosa cells of growing. बेटा मैं इसको चैप्टर को आराम से पढ़ा रहा हूं क्योंकि यहाँ पे दोनों ही चीजें हैं, एक नॉलेज प्रॉपर होनी चाहिए प्लस एग्जाम में तो करना ही करना है, क्योंकि एज ए फार्मासिस्ट ये नॉलेज होना जरूरी है। एज ए फार्मासिस्ट नहीं भी हो तो भी तुमको कोर्स कर रहे हो, ठीक है, कहीं पे जॉब कर रहे हो, तो ये बेसिक चीजें हैं जो तुमको पता होनी चाहिए, ठीक है। It is secreted by granulosa cells. अब पता ही है इनहिबिन, ग्रेनुलोसा सेल्स क्या होते हैं पता है, ऑफ ग्रोइंग फॉलिक्यूल, जो ग्रोइंग फॉलिक्यूल्स के ग्रेनुलोसा सेल्स होते हैं वो इनहिबिन को क्या करते हैं, सिक्रेट करवाते हैं, रिलीज करवाते हैं। And by the corpus luteum, और साथ साथ में कॉर्पस ल्यूटियम भी करवाता है आफ्टर ओव्यूलेशन, ओव्यूलेशन के बाद। It inhibit the secretion of FSH and to a lesser extent LH. अब भाई एक फॉलिकल ग्रो कर ही रहा है, दूसरे फॉलिकल को ग्रो होने की जरूरत नहीं है। कॉर्पस ल्यूटियम अगर है, कॉर्पस ल्यूटियम होने का मतलब क्या है, अभी तक ओवम मौजूद है, अगले ओवम की जरूरत नहीं है। अगर अगले ओवम की जरूरत नहीं है तो हमें फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन यानी कि नए फॉलिकुलर की और ग्राफियन फॉलिकुलर का रप्चर करने की जरूरत नहीं है, तो एफएसएच और एलएच क्या होता है हमारा डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है ना। तो ये इनका हार्मोन्स के फंक्शन समझा दिए, इनके क्वेश्चन सब गलत नहीं करना है। अब आते हैं हमारे फेजेस पे। ये हार्मोन्स बेकार नहीं बेटा, ये हार्मोन्स बीच बीच में फेज पड़ेंगे, उनके बीच में आते रहेंगे, कहाँ कौन सा हार्मोन रिलीज हो रहा है। प्लस ये हार्मोन्स तुम्हारे उस वाले चैप्टर को कवर करेंगे जो तुम्हारा एंडोक्राइन वाला चैप्टर है, हार्मोन वाला, ठीक है ना। अब phases of female reproductive cycle, ठीक है, बिल्कुल। अब अगर तो थोड़ा सा भी दिमाग भटका है तो यहीं पे आ जाओ फटाफट, ठीक है। कॉपी पेन अब नहीं लेके बैठो तो अब पक्का लेके बैठो। Phases of female reproductive cycle, ये आएगा तुम्हारे में एक्चुअल क्वेश्चन, चाहे reproductive cycle लिखो, तुम्हारे में लिखा हुआ आएगा phases of the menstrual cycle. क्या लिख के आएगा? Phases of menstrual cycle. Clear है? अब आते हैं the duration of the female reproductive cycle typically ranges from 24 to 36 days. मैंने कहा था एक 24 दिन से लेकर के 36 दिन तक वेरी करती है अलग-अलग फीमेल्स में, बट जो आइडियल है, जो मैक्सिमम पाई गई है वो कितनी पाई गई है, 28 डेज की साइकिल मानी गई है। तो हम उसको एक एवरेज 28 डेज की मान के चलेंगे। अगर क्वेश्चन आता है कितने दिनों की होती है तो आप 28 डेज ही आंसर लिखेंगे, ठीक है ना।
तो इसके अंदर तीन फेज होते हैं, मेंस्ट्रुअल फेज, फॉलिक्यूलर फेज और ल्यूटियल फेज, ठीक है, या यूं कह ले फॉलिक्यूलर फेज के साथ साथ प्रो प्रोलाइफरेटिव फेज। इसके अंदर दो फेज काउंट होंगे, pre ovulatory phase and ovulation phase. और ल्यूटियल फेज को हम सेक्रेटरी फेज भी कहते हैं, इसको हम लोग पोस्ट ओव्यूलेटरी फेज कह सकते हैं। मतलब एक तरह से कई सारे नाम हैं इनके, ठीक है। मेंस्ट्रुअल फेज, दूसरा क्या है फॉलिक्यूलर, भी समझेंगे हम लोग क्यों इनके ये नाम पड़े हैं। फॉलिक्यूलर फेज या प्रोलाइफरेटिव फेज, प्रो प्रोलाइफरेटिव मतलब किसी चीज का बढ़ना, फलना फूलना, कोई चीज जब बढ़ती है तो प्रोलाइफरेटिव कहा जाता है। इसी को हम इन दो फेजों में भी तोड़ के समझेंगे। फिर है ल्यूटियल फेज। ल्यूटियल फेज मतलब कॉर्पस ल्यूटियम, कॉर्पस ल्यूटियम में ल्यूटियल आता है, यानी कि कॉर्पस ल्यूटियम बन गया हमारा, तो ल्यूटियल फेज और सिक्रेटरी फेज। कॉर्पस ल्यूटियम कुछ खास चीजों की चीजों खास तरह के केमिकल छोड़ता है, तो इसीलिए उसका नाम सिक्रेटरी फेज भी बोल देते हैं। और ये होता कब है? ओवुलेशन के बाद। ओवुलेशन के बाद ही ग्राफियन फॉलिकल कॉर्पस ल्यूटियम में चेंज हो जाता है, तो इसीलिए पोस्ट ओवुलेटरी फेज। तो ये जो चीजें हैं इसके अंदर काफी सारी चीजें मैंने कहा है। ऊजेनेसिस अगर नहीं पढ़े हो बेटा और अभी तक अगर लगा है कि पिछला लेक्चर में काफी सारी चीजें समझ में नहीं आ रही है अब तक के, तो ऊजेनेसिस को अच्छे से पढ़ लो। चलें आगे चलें, अरे मुस्कुरा दो, टेंशन मत लो, सब समझ में आएगा, ठीक है। हाँ हाँ देखो नहीं समझ में आ रहा, समझ गया मैं, नहीं समझ में आ रहा है तो मैं कहता रहा हूं ऊजेनेसिस को अच्छे से पढ़ लो, ठीक है ना। इस वीडियो को यहां पॉज कर दो, ऊजेनेसिस अच्छे से पढ़ लो। सुन रहा हूं तुम्हारी बातें मैं, ठीक है, मेरे को तुम्हारी बातें समझ में आ रही हैं। अब देखो मेंस्ट्रुअल फेज, मेंस्ट्रुअल फेज में क्या होता है, बात को समझो। यहां पर सबसे अंदर की जो लेयर होती है कौन सी, एंडोमेट्रियम लेयर। देखो ये वाली लेयर, अब ये जो पूरी जो लेयर होती है ना, ये ये लेयर देख रहे हो, ये ये पूरी लेयर, ये ये पूरी लेयर, अब सोचो ये लेयर जो है पूरी, ये पूरी लेयर यहां से टूट जाएगी और टूट करके सर्विक्स से होती हुई, वेजिना से होती हुई बाहर आ जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो यहां पे मैंने पूरा डायग्राम को भी जो यूट्रस वाला पार्ट पढ़ा था वहां पे इस डायग्राम को इस्तेमाल कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पे मेरे को तीन लेयर समझानी थी तुम लोगों को। क्या समझानी थी? तीन लेयर समझानी थी। तो एंडोमेट्रियम जो सबसे अंदर होती है ना बेटा, देखो ये जो ये यही लेयर हर महीने बनती है और जब टूटती है तो ब्लीडिंग होती है, पीरियड्स होते हैं, और यही लेयर पूरी लेयर टूट करके बाहर आ जाती है। फिर ये बनेगी, ठीक है, पूरी लेयर टूट के बाहर आ जाएगी। हाँ, अगर प्रेगनेंसी हो जाती है तो यहीं पर आकर के हमारा जायगोट आके चिपक जाएगा, फिर नौ महीने बेबी यहां पर ग्रो करता है। ठीक है, क्लियर है? तो एंडोमेट्रियम, इसके जस्ट पीछे वाली लेयर क्या है, मायोमेट्रियम, और सबसे बाहर वाली कौन सी होती है, पेरीमेट्रियम। याद है? क्लियर है? ठीक है, ये डायग्राम वहां पे इस्तेमाल कर सकते हो जब हमने यूट्रस पढ़ा है तो।
अब एकदम ध्यान से menstrual, the menstrual phase it is also called menstruation और मेंसेस। मेंसेस मतलब ब्लीडिंग, ठीक है। Menstruation या menses last for रफली द फर्स्ट 5 डेज, यानी कि जिस दिन, ये ध्यान कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिस पहले दिन ब्लीडिंग स्टार्ट होती है हम साइकिल का उसको पहला दिन मानते हैं। First day of bleeding is the first day of cycle. तो 28 डे साइकिल में पहला दिन कहां से स्टार्ट करेंगे, बच्चों को कंफ्यूजन होती है। तो पहला दिन हम वही मान के चलेंगे, वो पहले दिन जब ब्लीडिंग होती है, फर्स्ट डे ब्लीडिंग स्टार्ट हुई, वही दिन पहला माना जाएगा 28 डे साइकिल में, ठीक है ना। तो लगभग 4 से 5 दिन चलती है, कहीं 3 से 5 दिन चलती है normally. By convention the first day of menstruation is the day 1 of the new cycle. तो फर्स्ट डे जो Menstruation का है वो हम नई साइकिल का पहला दिन मानते हैं। क्लियर होगी बात? आगे आ जाओ। अब इस समय क्या-क्या घटनाएं हो रही हैं, ओवरी में क्या घटनाएं चल रही हैं जब ब्लीडिंग हो रही है, और यूट्रस में क्या घटनाएं चल रही हैं। तो देखो ओवरी में क्या हो रहा है, हुआ क्या बेसिकली, ओवरी से जो ओवम बाहर निकल के आया था, ओवरी से जो ओवम बाहर निकल के आया था वो यहां पर आ गया, यहां पर आ गया, फाइनली यहां आ गया, फाइनली यहां आ गया। अब हुआ क्या, वो फर्टिलाइज तो हुआ नहीं, तो सिग्नल चला जाता है ब्रेन के पास कि भाई फर्टिलाइज नहीं हुआ है, तो हार्मोन रिलीज किए जाते हैं, कुछ हार्मोन डिक्रीज किए जाते हैं, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन रिलीज हो जाता है, कॉर्पस ल्यूटियम जो बना होता है वो टूट जाता है, तो प्रोजेस्टेरोन का लेवल डाउन होगा, देखेंगे हम लोग इसी में आएगा। तो उसकी वजह से होता है क्या, फिर ये लेयर टूटना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है ना। अगर ये ओवम जाके फर्टिलाइज नहीं हुआ है तो ये लेयर जो तैयार हुई थी कि हाँ ओवम फर्टिलाइज होगा, बेबी जायगोट आएगा, उसको हमें चिपकाना है, वो आया नहीं तो ये लेयर टूट जाएगी, क्योंकि वापस से नया बनना होता है, ठीक है। तो क्या हो रहा है, under the influence of follicular stimulating hormone several primordial follicle develop into primary follicles. याद आ रहा है term primordial follicle, primary follicle, ठीक है, and then into secondary follicle. यानी कि भाई ये जो फॉलिकल, भाई जो ओवम था वो ओवम क्या था, प्राइमरी फॉलिकल से बन के आया था, ये तो अब बेकार हो गया, फर्टिलाइज नहीं हुआ, तो अब अगले ओवम की बारी आएगी, तो नया ओवम ओवरी के अंदर नए ओवम की बनने की शुरुआत हो जाती है, ठीक है। इवेंट्स इन यूट्रस, यूट्रस में क्या क्या हो रहा है, menstrual flow from the uterus consist of 50 से 150 एमएल ऑफ ब्लड, ठीक है ना, 50 से 150 एमएल ब्लड रहता है, टिश्यू साथ साथ में टिश्यू फ्लूइड रहता है, टिश्यू का कोई फ्लूइड मतलब टिश्यू के अंदर जो फ्लूइड रहता है, म्यूकस रहेगा, एपिथेलियल सेल शेड, शेड मतलब जो झड़ते हैं टूट जाते हैं फ्रॉम द एंडोमेट्रियम, ठीक है ना। ये सारा जो ब्लड निकलता है गाढ़ा गाढ़ा सा रहता है, म्यूकस जैसा रहता है, तो उसके अंदर ये सारी चीजें होती हैं। दिस डिस्चार्ज ऑकर, ये जो डिस्चार्ज, डिस्चार्ज मतलब ये जो निकला है ब्लीडिंग, ये हुआ है क्योंकि the declining level of progesterone, बेटा 1 मार्क्स क्वेश्चन नोट करेंगे, declining level of progesterone, progesterone का लेवल डिक्रीज हो जाता है, क्यों, उसको बनाने वाला कॉर्पस ल्यूटियम खत्म हो जाता है, ठीक है।
एंड ईस्ट्रोजन, ईस्ट्रोजन का लेवल, लेकिन मेन आंसर हमारा प्रोजेस्टेरोन रहेगा। दोनों ही क्या होते हैं, डिक्रीज कर जाते हैं और स्टिमुलेट करते हैं रिलीज ऑफ प्रोस्टाग्लैंडिन। बेटा ये मार्क कर लेंगे, ये अभी तुम लोग कहोगे सर बहुत डीप हो गया, डीप नहीं हो गया, ये तुम्हारा सेकंड ईयर में ये पॉइंट काम आएगा, ठीक है ना, ये वाला पॉइंट। क्या क्या ब्लीडिंग, अ, हुई क्यों, वाई ब्लीड, वैसे ही पता होना चाहिए। तो जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स है, पता है प्रोस्टाग्लैंडिन्स क्या होते हैं, है ना। प्रोस्टाग्लैंडिन एक तरह के हमारी बॉडी के जो हमको रिपेयर करते रहते हैं, एक तरह से हमारी बॉडी में तोड़फोड़ होती है तो उसको ठीक ठाक करते हैं। तो प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज हो जाते हैं that cause the uterine spiral arterioles to constrict. Uterine की जो स्पाइरल, एक तरह से मान लो आर्टरीज होती हैं जिनकी सप्लाई होती है एंडोमेट्रियम के लिए, ठीक है, वो क्या होती हैं, कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाती हैं, सिकुड़ जाती हैं। As a result the cells they supply become oxygen deprived. Jin sales को ये सप्लाई कर रहे थे वो क्या हो जाते हैं, ऑक्सीजन सप्लाई कर रहे थे वो ऑक्सीजन डिप्राइव्ड हो जाते हैं, मतलब ऑक्सीजन छिन जाती है उनसे। अगर सेल के पास ऑक्सीजन नहीं जाएगी तो सेल मर जाएगा, हम सबको ही पता है। एंड स्टार्ट टू डाई, और वो मरना शुरू कर देते हैं। इवेंचुअली, अंततः, आखिरकार, द एंटायर स्ट्रेटम, स्ट्रेटम मतलब लेयर, फंक्शनलिस, अब फंक्शनलिस क्या है बता रहा मैं अभी, स्लफ ऑफ, स्लफ ऑफ मतलब उखड़ जाती है, only the stratum basalis remain, 2.5 millimetre की होती है। अब ये क्या है स्ट्रेटम फंक्शनलिस और स्ट्रेटम बेसिलिस, बेसिलिस, बेसिलिस मतलब बेस। अब देखो बात को समझो, ये मेरे पास क्या है, दिस इज मायोमेट्रियम, ये जो ग्रीन ग्रीन वाला पार्ट है ना, दिस इज मायोमेट्रियम। मायोमेट्रियम के ऊपर जो ये पूरा है, ये, ये क्या है, दिस इज एंडोमेट्रियम, ये क्या है, एंडोमेट्रियम। अब बात को समझना, जो सबसे नीचे की लेयर होती है एंडोमेट्रियम की, एक्चुअल में ये यहां से लेके ये केवल इतनी लेयर, इसको कहते हैं स्ट्रेटम बेसिलिस। ये लेयर कभी भी नहीं टूटती है, ये हमेशा बनी रहती है। अब होता क्या है, जैसे ही वो होता है ओवुलेशन स्टार्ट हो, मतलब ओवुलेशन बोल रहा हूं, फॉलिकल स्टार्ट होता है और फॉलिकुलेशन स्टार्ट होता है और हार्मोन्स के इफेक्ट में इस बेसिलिस के ऊपर ये नए सेल्स ना ग्रो करना स्टार्ट कर रहे हैं। देख रहे हो, ये, ये नए सेल्स ग्रो करना और ग्रो कर, डिवाइड करते हैं और ग्रो कर गए और ग्रो कर गए और ग्रो कर गए, और काफी देख रहे हो इतना मतलब काफी चौड़ाई हो जाती है, इनकी चौड़ाई के मिलीमीटर बताऊंगा मैं। तो ये है मेन एक्टिव पार्ट, इन्हीं जो यहाँ ये बहुत डिटेल स्ट्रक्चर है ये। तो यहाँ पे जो सेल ग्रो कर गए हैं इन्हीं को कहा गया है फंक्शनलिस, यही मेन फंक्शनल सेल होते हैं। और होता क्या है कि ये जो था कॉन्स्ट्रिक्ट कर गया था हमारे पास स्पाइरल आर्ट्रियोल, ये ये वाली हैं, ये यहां पर क्या कर जाती हैं, कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाती हैं। तो ये जो आर्टरीज जो इसको ब्लड सप्लाई कर रही हैं ये बंद हो जाता है। तो ये पूरी लेयर बेटा, ये पूरी लेयर ऊपर की पूरी लेयर, ये, ये पूरी लेयर टूट टूट के फिर बाहर आ जाती है। केवल क्या बचता है, बेस बचता है। फिर से जब साइकिल स्टार्ट होगी इस बेस के ऊपर फिर से सेल ग्रो करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ये सेल पूरे अच्छे से ग्रो कर जाएंगे ताकि इसमें ओवर, जायगोट चिपक सके आकर के। जायगोट नहीं आएगा तो ये लेयर फिर टूट जाएगी, क्योंकि इसके अंदर की जो ये आर्टरीज हैं ये क्या होती हैं, इनको नीचे से ब्लॉक कर दिया जाता है, तो इसके ऑक्सीजन की सप्लाई रुक जाती है और ये सेल मर जाते हैं। फिर कहानी समझ में आ रही है, गुड। अब आगे आते हैं, द मेंस्ट्रुअल फ्लो, जो मेंस्ट्रुअल फ्लो होता है passes from uterine cavity, uterine cavity से होता हुआ, सर्विक्स से होता हुआ, वेजाइना से होता हुआ बॉडी से बाहर हो जाता है। तो यही सेल्स होते हैं, इनके अंदर आर्टरीज वगैरह, तो यही जो आर्टरीज होती हैं इनके अंदर थोड़ा बहुत कई बार ब्लड वगैरह रहता है तो ब्लीडिंग आती है थोड़ी बहुत, साथ में ब्लड आता है, अदरवाइज मेनली ये रहता है, सेल्स के टुकड़े वगैरह रहते हैं और म्यूकस रहता है। बात समझ में आ रही है? ठीक है बेटा, इसको अच्छे से समझ लो ताकि एक ही बार में क्लियर हो जाए कॉन्सेप्ट। नाउ पहला हो गया मेंस्ट्रुअल फेज, ब्लीडिंग हो गई, ब्लीडिंग हो गया, सब कुछ ओके हो गया, चार से पांच दिन। अब फॉलिक्यूलर और प्रोलाइफरेटिव फेज, या हम इसे प्री ओवुलेटरी, ओवुलेशन से पहले वाला फेज और ओवुलेशन, मतलब ओवुलेशन से पहले और ओवुलेशन, ये दोनों फेज इसी में आएंगे। हो क्या रहा है इसमें, आओ देखते हैं। Pre ovulatory phase, the pre ovulatory phase is the time between, मतलब दोनों फेज को अलग अलग देख ले रहे हैं हम लोग। ये एक फेज है, इसके अंदर दो पार्ट अलग अलग समझेंगे हम लोग, एक ओवुलेशन से पहले और एक ओवुलेशन। तो pre ovulatory phase is the time between the end of menstruation and ovulation. Between menstruation खत्म हुआ और ओवुलेशन होने से पहले का जो समय होता है, लगभग बारह से चौदह दिन का समय होता है। It last from six to thirteen day, यानी कि लगभग एक से पांच दिन मेंस्ट्रुएशन हुआ तो छह दिन से लेकर के हम मान के चलते हैं तेरह दिन, ठीक है ना। चौदहवें दिन जो आइडियल कंडीशन हम मानते हैं कि ओवुलेशन हो जाता है। क्या हो जाता है? ओवुलेशन हो जाता है। तो जब आ, उसमें आएगा, सेकेंड ईयर आएगा, तो उसमें कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स आएंगे, गर्भ निरोधक के कौन कौन से तरीके हैं। तो एक ये तरीका आएगा यहां पर, समझ लो इसको, कि स्टार्टिंग के ब्लीडिंग हो गई है तो ये छह से लेकर तेरह दिन तक आइडियल कंडीशन तो ये रहता है, छह से लेकर तेरह दिन तक ओवम है ही नहीं। अगर इस बीच में कोई कपल है, शादीशुदा जोड़ा है, और वो क्या कर रहा है, कॉइटस कर रहा है, सेक्स कर रहा है, तो क्या बच्चे होंगे? नहीं होंगे। स्पर्म जाएगा तभी फर्टिलाइज किसको करेगा, क्योंकि ओवुलेशन तो हुआ ही नहीं है। तो ये वाला पॉइंट ध्यान रखेंगे कि जो स्टार्टिंग के ये सेफ डे, हम लोग कहते हैं ना कि सुरक्षित दिन कौन से हैं, सेफ डे कौन से होते हैं कपल के लिए कि प्रेगनेंसी ना हो, तो ये सेफ दिन कहलाते हैं। लेकिन इसमें सही से सेफ बताएं तो इसको दस के अंदर ही रखना चाहिए, क्योंकि कई बार ग्यारहवें और बारहवें दिन ओवुलेशन हो जाता है, तो दस के अंदर तक के रखें ज़्यादा सेफ रहता है। ठीक है, थोड़ा वेरी करता रहता है। बात समझ में आ गई? तो प्री ओवुलेटरी फेज, अब यहां पर हम समझते हैं ओवरी के अंदर क्या क्या घटनाएं घट रही हैं। जो ओवरी के अंदर बेटा घटनाएं घट रही हैं वो सारी ऊजेनेसिस वाली रहेंगी। कौन सी वाली रहेंगी? ऊजेनेसिस। इसलिए मैंने कहा ऊजेनेसिस अगर याद है तो अच्छा रहेगा, अदरवाइज दिक्कत आएगा। Some of the secondary follicle, अब देखो बार बार नहीं बताऊंगा सेकेंडरी फॉलिकल क्या होता है। In the ovaries begin to secrete estrogens and inhibin by about six day. ठीक है, छठे दिन आते आते फॉलिकल जो होते हैं सेकेंडरी फॉलिकल, वो ईस्ट्रोजन और इनहिबिन को सिक्रीट करना शुरू कर देते हैं। ठीक है, अच्छा सॉरी, सिक्रीट करना शुरू कर देते हैं। छठवें दिन आते आते single secondary follicle in one of the two ovary, किसी ए, दो, दोनों ओवरी में से नहीं, किसी एक ओवरी में से, किसी एक ओवरी में से एक सिंगल सेकेंडरी फॉलिकल जो होगा हैज आउटग्रोन, आउटग्रोन मतलब बाकियों को पीछे छोड़ते हुए एक खुद ज्यादा बड़ा हो जाएगा।
Outgrown all of the other, बाकियों को नहीं होने देगा, एक बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा आगे, to become the dominant follicle, और यह एक डोमिनेंट मतलब सबसे तेजी से बढ़ा आगे, तो फिर यही आगे जाके अब ओवम बनेगा। अब देखो ये कहानी देखो बड़ी मजेदार है। अब कई बार होता है ना, हम लोग बात करते हैं फ्रेटर्नल या नॉन आइडेंटिकल ट्विंस, एक साथ दो बच्चे होते हैं जिनकी शक्लें एक जैसी नहीं होती हैं। वो दो बच्चे लड़का लड़की भी हो सकते हैं, वो दो बच्चे दोनों भाई भी हो सकते हैं, दो बच्चे दोनों लड़कियां भी हो सकती हैं, लेकिन एक जैसे नहीं हो सकते हैं, ठीक है ना, बट एक ही टाइम पे होते हैं। होता क्या है, यही कंडीशन होती है यहां पर, जहां पर केवल क्या हुआ, एक सिंगल सेकेंडरी फॉलिकल क्या हुआ, ग्रो होकर के बाहर आया, तो होता क्या है, कई बार दो या दो से ज्यादा तीन तीन फॉलिकल एक साथ बड़े हो जाते हैं, और जब वो एक साथ बड़े हो गए हैं तो स्पर्म को फर्टिलाइज करने के लिए तीन तीन फॉलिकल मिल गए, तो एक साथ दो दो तीन तीन बच्चे होते हैं, लेकिन वो क्योंकि सारे के सारे अलग अलग थे इसीलिए वो सारे के सारे क्या होते हैं, ट्विंस ना होकर के अलग अलग होते हैं, ठीक है, तो नॉन आइडेंटिकल कहलाते हैं ये। नॉन आइडेंटिकल ट्विंस और ट्रिपलेट रिजल्ट फ्रॉम टू और थ्री सेकेंडरी फॉलिकल, एक साथ दो या तीन सेकेंडरी फॉलिकल क्या होते हैं, एक साथ को डोमिनेंट हो जाते हैं, एक साथ डोमिनेंट होते हैं, and later are ovulated and fertilized at the same time, और एक ही टाइम पर क्या हो जाते हैं, फर्टिलाइज हो जाते हैं। Normally the one dominant secondary follicle, generally आमतौर पे क्या होता है, जो एक ये जो डोमिनेंट फॉलिकल है बिकम्स द मैच्योर, ये बड़ा हो जाएगा, किसमें कन्वर्ट हो जाता है, ग्राफियन फॉलिकल। तो कहानी समझ में आ गई, ये तो कहानी कौन सी चल रही, ऊजेनेसिस वाली, कि फॉलिकल था किसमें बदल गया, ग्राफियन फॉलिकल। यहां तक आ गई कहानी। Which continue to enlarge until it more than 20 millimeter in diameter and ready for ovulation, और ये लगातार बड़ा होता रहता है, ठीक है, और ओव्यूलेशन के लिए रेडी हो जाता है। The mature follicle continue to increase its production of estrogen, और ये जो फॉलिकल है ग्राफियन फॉलिकल लगातार ईस्ट्रोजन को रिलीज करता जा रहा है। तो यहाँ पे तुम्हें कितनी बात लिखनी थी ओवरी के अंदर कि मेरे पास क्या बन गया, secondary follicle, secondary follicle Graafian follicle में बदल गया है, वो ईस्ट्रोजन छोड़ रहा है। With reference to ovarian cycle, अब यहां बात समझे, इस ओवेरियन साइकिल यानी कि ओवरी के अंदर देखें कि फॉलिकल मेरा किसमें बदल गया, ग्राफियन फॉलिकल में बदल गया है। उसको देखते हुए हम लोग इतने हिस्से को क्या बोलते हैं, the menstrual cycle and pre ovulatory phase together are term follicular phase, ठीक है ना। With reference to ovarian cycle, इस ओवेरियन साइकिल को देखते हुए जो menstrual and pre ovulatory phase है, ठीक है, जो प्री ओव्यूलेटरी फेज था, जो दोनों को एक साथ हम कंबाइन ले लें एक साथ, इनको हम लोग क्या बोल देंगे, फॉलिकुलर फेज, क्योंकि मेंस्ट्रुअल जैसे ही स्टार्ट हुआ वैसे ही फॉलिकल बनना, ग्रो होना स्टार्ट हो चुके थे, ठीक है। तो क्यों इसका नाम पड़ा फॉलिकुलर, क्योंकि यहां पर हमारे फॉलिक्यूल्स ग्रो होना स्टार्ट हो रहे हैं ओवरी के अंदर। क्लियर, ओके, ठीक है। अब ठीक है, because ovarian follicle are growing and developing, यहां पर ओवेरियन फॉलिकल ओवरी में ग्रो और डेवलप हो रहे हैं, ये ओवरी कहानी हो गई। अब इवेंट इन यूट्रस, यूट्रस के अंदर क्या इवेंट हो रहे हैं? Oestrogen release into the blood, जो ईस्ट्रोजन यहां रिलीज हुआ, देखो यही तो कहानी थी। अब हार्मोन्स, ईस्ट्रोजन कौन रिलीज कर रहा है? Graafian follicle. ये ब्लड में छोड़ दिया जाता है by growing ovarian follicle, stimulate the repair of the endometrium. Endometrium की रिपेयरिंग कौन चालू करवा रहा है? ईस्ट्रोजन, है ना। तो जो ये पतली लेयर हो गई थी ये वापस से ग्रो होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। Menses, pre ovulatory phase, ovulation आते आते इतना और पोस्ट ओवुलेटरी फेज आते आते इतना थिक हो जाता है बहुत ज्यादा ये। ओके, रिपेयर हो गया। Cells of the stratum basale, stratum basale मतलब ये नीचे वाला बेस वाला जो है, अंडरगो माइटोसिस, इनके अंदर माइटोसिस होता है and produce a new stratum functionalis, और ये नई स्ट्रेटम फंक्शनलिस ऊपर ग्रो होना स्टार्ट हो जाती है। तो बेटा देखो तुम लोग, क्योंकि हमारे पास, अ, Menstruation लिखा हुआ है तो तुम लोग यहां से स्टार्ट कर सकते हो लिखना, पॉइंट वन डाल करके इवेंट्स इन यूट्रस लिख करके, फॉलिकुलर फेज लिखकर, या इसका नाम क्या दे दोगे, प्रोलाइफरेटिव फेज, यानी कि प्रोलाइफरेटिव मतलब वापस से जीवन दान आना या कोई चीज फलना फूलना। तो यहां पर कौन फल फूल रहा है? ये जो फंक्शनलिस्ट लेयर है, एंडोमेट्रियम लेयर है, ये वापस से बड़ी हो रही है, फल फूल रही है, ठीक है। तो यहां से तुम लिखना स्टार्ट कर सकते हो। आगे आते हैं, एज द एंडोमेट्रियम थिकन्स, जैसे जैसे एंडोमेट्रियम थिक होती चली जाती है, the short straight endometrial gland develop and the arterial coil and, ठीक है ना, यहाँ पे अंदर क्या है, ग्लैंड्स डेवलप होना शुरू हो जाती हैं। Arterial coil and lengthen as they penetrate the stratum functionalis. जो आर्टरीज होती हैं, आर्ट्रियल, आर्ट्रियल्स कॉइल्स और पेनेट्रेट, पेनेट्रेट जो यहाँ के अंदर आर्टरीज थी वो कॉइल होती हुई और पेनेट्रेट कर जाती है किसके अंदर, फंक्शनलिस के अंदर, क्योंकि जो सेल यहां पर आ गए हैं भाई उनको भी तो जिंदा रहना है, ठीक है। The thickness of the endometrium approximately double to about four to ten metre, ten millimetre, ठीक है, फोर टू टेन मिलीमीटर है ना, डबल हो जाती है। With reference to uterine cycle, अब इस यूट्रस की साइकिल को देखें, the pre ovulatory phase is also termed as the proliferative phase, की वापस से फल फूल रही है। तो यूट्रिन साइकिल के रेस्पेक्ट में हम इसको क्या कहते हैं, प्रोलाइफरेटिव फेज। तो फॉलिकुलर फेज ही प्रोलाइफरेटिव फेज है, क्लियर है, because the endometrium is proliferating. ये बात क्लियर हुई, गुड। अब सब कुछ हो चुका है, फॉलिक्यूल बड़ा हो चुका है, ग्राफियन फॉलिक्यूल पूरा रेडी हो गया ओवुलेशन करने के लिए। अब फाइनली क्या हो जाता है, ओवुलेशन हो जाएगा, जो कि हम जानते हैं, पढ़ चुके हैं ओजेनेसिस में। Ovulation, the rupture of the mature Graafian follicle and the release of secondary oocyte into the fallopian tube, ठीक है, रप्चर हो गया, फैलोपियन ट्यूब में चला जाएगा। Usually occur on the day 14, जैसे मैंने बताया था चौदह दिन ऐसा होता है in a 28 day cycle. During ovulation the secondary oocyte remain surrounded by its zona pellucida and corona radiata. Secondary oocyte के आजू बाजू कौन रहेंगे, दोनों लेयर होती हैं, जोना पेलुसिडा की और कोरोना रेडिएटर, रेडिएटा के, जोना पेलुसिडा और कोरोना रेडिएटा। बात समझ में आ रही है बेटा? ऊजेनेसिस में फिर कह रहा हूं, अगर ऊजेनेसिस क्लियर नहीं है तो दिक्कत होगी तुमको थोड़ी सी, ऊजेनेसिस इसलिए क्लियर होना जरूरी है।
आगे आते हैं, हार्मोन फंक्शंस इन ओवुलेशन, ठीक है, वहां पे भी बताया था, यहां पे फिर से रिपीट कर रहा हूं क्योंकि इंपॉर्टेंट है। A high concentration of estrogen stimulate the more release of GnRH, ठीक है, ईस्ट्रोजन का हाई लेवल स्टिमुलेट करता है जीएनआरएच को रिलीज करने के लिए, कहां से? हाइपोथैलेमस से। It also directly stimulate gonadotrophs in the anterior pituitary to secrete LH, ठीक है ना, और ये स्टिमुलेट करते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी को एलएच को रिलीज करने के लिए। GnRH promote the release of FSH and LH by the anterior pituitary. अब ये क्या करते हैं, एंटीरियर पिट्यूटरी से एफएसएच और एलएच दोनों को रिलीज करवा रहे हैं। LH causes rupture of mature Graafian follicle, ये मार्क करेंगे, मैंने वहां पे बता दिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। And expulsion of secondary oocyte about 9 hour after the peak of the LH surge. Surge मतलब एकदम जो ऊंचाई होती है। तो होता क्या है, अगर तुम लोग यहां ध्यान से देखोगे, डे 14 जो होता है, क्या है डे 14, तो मार्क करेंगे डे 14 में हमारी लेयर थिकनेस पूरी कंप्लीट नहीं हुई, कंप्लीट लेयर होती है हमारी जाकर लगभग 25 दिन जाकर के, ठीक है ना, 25 26 में जाकर के या 20 से 25 के बीच में रहती है। जब ये पीक पे आ गया तो उस समय ईस्ट्रोजन क्या था हमारा, पीक पर था। ईस्ट्रोजन पीक होने की वजह से क्या पीक पे हो गया था, एलएच हमारा पीक पे आ गया था। एलएच हमारा क्या हो गया था, पीक पे आ गया था। और उसके 9 घंटे बाद, ठीक है, हाँ 9 आवर्स, और उसके जैसी एलएच, ये एलएच, एलएच जब पीक पे चला जाता है तभी हमारा क्या होता है, ओवुलेशन होता है। तो ध्यान रखना, जिस समय एलएच पीक पर है, फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन ये लो होता है, ठीक है। शुरुआत में फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन हाई होता है और एलएच लो होता है। तो हम देख सकते हैं कि ईस्ट्रोजन डे 14 के पास में जाकर के, ईस्ट्रोजन लगभग 13 के आसपास जाकर के ईस्ट्रोजन पीक पर है, उसके बाद ईस्ट्रोजन लो हो चुका है और प्रोजेस्ट्रॉन हमारा क्या हो चुका है, हाई हो चुका है। तो प्रोजेस्ट्रॉन लोग देख सकते हैं इस टाइम पे हाई है क्योंकि यहां पर होता क्या है, एंडोमेट्रियम को इंटैक्ट रखना होता है। क्लियर है? तो ये कई बार क्वेश्चन आते हैं कि कब कौन सा हार्मोन पीक पर जा रहा है करके। क्लियर है बातें? तो ओवुलेटेड oocyte, जो oocyte बाहर निकल आया है, and its corona radiata cells are usually swept into the uterine tube. और वो कहाँ स्वेप्ट चल गए, कहाँ खिसक जाते हैं, यूट्रिन ट्यूब यानी कि फेलोपियन ट्यूब में वो खिसक जाते हैं। ठीक है, ये तो नॉर्मल सी बात है। आगे आते हैं, नोट, नोट क्या करना हमको, ये भी एक काम की चीज है। Some time an oocyte is lost into the pelvic cavity. कई बार क्या होता है, यहां से जो यूट्र ओवरी से इस तरह होता है ना, ये यहां से जो ये आया, ये जो ओवम निकला ना, वो यहां पर आया, बट वो यहां नहीं जा पाया, वो यहां कहीं खो गया, यहीं कहीं रह गया इसके आसपास, इस ट्यूब के अंदर नहीं घुस पाया।
ठीक है, तो sometime an oocyte lost in pelvic cavity, तो इस यहाँ पर कहीं लॉस्ट हो गया, ये आया ही नहीं। वेयर इट लेटर डिसइंटीग्रेट, बाद में वो ठीक है टूट जाता है, बॉडी से तोड़ फोड़ के बाहर कर देती है, मतलब डिसइंटीग्रेट कर देगी, बॉडी से बाहर नहीं करेगी। जैसे कोई चीज बाहर की आ जाती है ना तो उसे तोड़ देती है, डिसइंटीग्रेट कर देगी। The small amount of blood that sometime leak into the pelvic cavity, और कई बार जो ब्लड रप्चर हुआ ना ग्राफियन फॉलिकल, तो यहाँ से थोड़ा सा ब्लड कई बार यहाँ आ जाता है, जिसकी वजह से from the ruptured follicle can cause pain. और इसी वजह से कई बार क्या होता है, चौदहवें दिन पेन होता है फीमेल को अचानक से, नोन एज मेटलस्मर्स और पेन इन द मिडल। मैंने होना चाहिए अट्ठाईसवें दिन जब पीरियड स्टार्ट होते हैं, लेकिन वो पहले हो जाते हैं at the time of ovulation. Ovulation के टाइम अगर पेन होता है उसका रीजन ये होता है क्योंकि ओवम क्या है, बाहर कहीं निकल गया है, वो फैलोपियन ट्यूब में गया ही नहीं है। ठीक है, तो ऐसा भी होता है। अब नाउ द थर्ड फेज, सब कुछ हो गया, ओवुलेशन हो गया है, थर्ड फेज क्या है, ल्यूटियल फेज या सेक्रेटरी फेज। अब द पोस्ट ओवुलेटरी फेज, यानी कि ओवुलेशन होने के बाद of the female reproductive cycle is the time between ovulation and onset of next menses. ये वो समय है ओवुलेशन से लेकर के ऑनसेट, शुरुआत होने का, नए पीरियड की जो शुरुआत होती है उसके बीच का समय, यानी कि लगभग लास्ट 14 डेज, 1 टू 14 ये हो गया, चौदहवें दिन क्या हो गया, ओवुलेशन हो गया, और चौदहवें दिन से लेकर के अट्ठाईसवें दिन ये क्या रहेगा, पोस्ट ओवुलेटरी साइकिल, अ, डे रहेगा, फ्रॉम डे 15 टू 28। तो हम क्या सकते हैं यहाँ पे 15 कर लेंगे, 15 से लेकर 28 डे रहेगा, वो क्या रहेगा, सेक्रेटरी फेज या ल्यूटियल फेज या पोस्ट ओवुलेटरी फेज कहलाएगा ये। अब ओवरी में क्या क्या घटनाएं घट रही है, देखो ये वही डायग्राम मैंने डाला बेटा ताकि समझा सकूं मैं इसको कि ये क्या हो गया, ओवुलेशन हो गया। ठीक है, जब ओवुलेशन हुआ तो कुछ ब्लड के क्लॉट है यहाँ पर ये, ठीक है। फिर जो ग्राफियन फॉलिकल था, ये जो ब्लड के क्लॉट वाला ग्राफियन फॉलिकल होता है, ये ग्राफियन फॉलिकल है, ये रप्चर हुआ, सब याद आ रहा होगा। इसके अंदर रप्चर होने की वजह से कुछ ब्लड के क्लॉट्स आ जाते हैं। ये जो ब्लड के क्लॉट्स के साथ जो ये ग्राफियन फॉलिकल होता है, इसको हम लोग कॉर्पस हेमरेजिकम कहते हैं। यानी कि जैसे ही ओवुलेशन हो जाता है, ग्राफियन फॉलिकल को ग्राफियन फॉलिकल ना बोल के हम लोग कॉर्पस बोलने लगते हैं। कॉर्पस का मतलब पता है ना क्या होता है, आ, ब्रेक होता है तो ग्राफियन फॉलिकल क्या हो गया, मर गया। मरने के लिए मेडिकल टर्म क्या होता है, कॉर्पस। कोई चीज जब डेड हो जाती है तो उसके लिए मेडिकल टर्म क्या होता है, कॉर्पस, ठीक है ना। फिर ये धीरे से इसके अंदर और चेंजेस आते हैं, ये एक खास तरह के स्ट्रक्चर में चेंज हो जाता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, कॉर्पस ल्यूटियम, जो क्या सिक्रीट करता है, प्रोजेस्टेरोन। फिर ये आगे जाके थोड़ा सा और सिकुड़ जाता है, अगर प्रेगनेंसी नहीं होती है तो थोड़ा सिकुड़ेगा और अल्टीमेटली डिसइंटीग्रेट, डिस्ट्रॉय हो जाता है, जिसको हम लोग कहते हैं एल्बिकेंस, कॉर्पस एल्बिकेंस, ठीक है।
तो इवेंट्स इन ओवरी देख लें, लास्ट जो फेज है हमारे पास। After ovulation the mature follicle collapse. Mature follicle क्या करता है, कोलैप्स हो जाता है एक तरह से। कोलैप्स मतलब पिचक जाता है या खत्म हो जाता है। And the basement membrane between the granulosa cells and theca interna breakdown. याद आ रहा है लास्ट में जो टूटता है इसके ऊपर कौन सी थी, ग्रेनुलोसा सेल्स होते हैं और वो चिपके होते हैं थेका इंटरना से, है ना। थेका के दो पार्ट थे, याद करो, ठीक है। Once a blood clot forms from minor bleeding of the ruptured follicle, the follicle become the corpus haemorrhagicum. और टूटने के बाद जैसी एक बारी ब्लड क्लॉट जैसी बन जाएगा, जैसे ये ब्लड क्लॉट बने यहाँ पर, वैसे हम इसको क्या कहते हैं फिर, कॉर्पस हेमरेजिकम कहते हैं। ब्लड क्लॉट नहीं बनेगा, मतलब जैसे ब्लड क्लॉट बन जाता है वैसे इसका नाम कॉर्पस हेमरेजिकम बन जा, आ, बन जाता है, ठीक। Now theca internal cell mix with granulosa cells as they become transformed into corpus luteum. अब जो बाहर के दो सेल्स थे, इसके बाहर के ग्रेनुलोसा सेल्स और थेका इंटरनल सेल्स, ये दोनों आपस में मिक्स हो जाते हैं, मर्ज कर जाते हैं और किसमें बदल जाते हैं फिर कॉर्पस ल्यूटियम में, under the influence of LH. LH के इन्फ्लुएंस में ऐसा होता है। Stimulated by LH the corpus luteum, और एलएच ही स्टिमुलेट करता है कॉर्पस ल्यूटियम को कि भाई तुम अब प्रोजेस्टेरोन सिक्रीट करो। प्रोजेस्टेरोन क्या करेगा, जो एंडोमेट्रियम लेयर बनी है उसको बना के रखेगा, उसे टूटने नहीं देता है, ध्यान रखना। प्रोजेस्टेरोन सिक्रीट करो, एस्ट्रोजन सिक्रीट करो, रिलैक्सिन सिक्रीट करो, इनहिबिन सिक्रीट करो, ये सारे आगे काम आएँगे प्रेगनेंसी के लिए, ठीक है। The luteal cells also absorb the blood clot. ये जो ल्यूटियल सेल्स थे, जो ब्लड क्लॉट बना था इसके अंदर, इसको भी फिर क्या कर लेते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक। अब with reference to ovarian cycle, ये घटनाएँ कहाँ घट रही हैं, ओवरी के अंदर। ओवेरियन साइकिल को देखते हुए, क्योंकि यहाँ पर एक क्या बना है, कॉर्पस ल्यूटियम बन गया है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ल्यूटियल फेज बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, ल्यूटियल फेज। अब समझो, ठीक। अब later events in ovary, ovary के अंदर और क्या घटनाएँ घट रही हैं, that has ovulated and oocyte depend on whether the oocyte is fertilized. जो आगे की घटनाएँ हैं, ये जो कॉर्पस ल्यूटियम बन गया, अब इसके बाद जो आगे की घटनाएँ हैं वो इस चीज पर डिपेंड करेगी कि जो ओवम है वो फर्टिलाइज हुआ है कि नहीं हुआ है। अब शादी हो गई है, प्रेगनेंसी चाह रहे हैं तो फर्टिलाइज हो जाएगा। अब लड़की है फोर्टीन फिफ्टीन ईयर्स की है या शादी नहीं हुई है तो फर्टिलाइज नहीं होगा, ठीक है। तो if the oocyte is not fertilized, अगर वो फर्टिलाइज नहीं होता है, the corpus luteum has a life span of only two weeks. Two weeks रह गए, पंद्रह से लेके अट्ठाईस, है ना, लगभग दो ही वीक रहे, सात सात दिन चौदह दिन बचे इधर, ठीक है। Then its secretory activity declines, इस दो हफ्ते के बाद उसकी जो सिक्रेटरी एक्टिविटी थी वो डिक्लाइन कर जाएगी, गिर जाएँगी, एंड इट डीजनरेट, और वो खत्म हो जाएगा, टूट फूट जाएगा into corpus albicans. As the level of progesterone, estrogen and inhibin decrease, जैसी ही कॉर्पस ल्यूटियम खत्म, जो हार्मोन वो छोड़ रहा था प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोजन, इनहिबिन, ये भी क्या हो जाएँगे, डिक्रीज कर जाएँगे, आ, ठीक है। And release of GnRH, FSH and LH rises, ये फिर से राइज कर जाएँगे ताकि अगला फॉलिकल तैयार कर सकें।
Due to loss of negative feedback. ऐसा क्यों होता है? पता चल जाता है ब्रेन को, अच्छा कॉर्पस ल्यूटियम टूट गए तुम, हमें नया फॉलिकल तैयार करना है, चलो भाई चालू हो जाओ, जीएनआरएच काम करना स्टार्ट करो, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन काम करना स्टार्ट करो, एलएच अपना काम करना स्टार्ट करो, इनका लेवल बढ़ना स्टार्ट हो जाता है फिर, ठीक है। Suppression by ovarian hormone, okay, ये ऐसा होता कैसे है? ये नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म होता है जिसके थ्रू इंडिकेशन पहुँच जाता है कि कॉर्पस ल्यूटियम खत्म हो गया, अब इनको बढ़ाना स्टार्ट करना है, ठीक है। Follicular growth resumes and a new ovarian cycle begins, और फिर फॉलिकुलर ग्रोथ वापस से जो स्टार्टिंग में फॉलिकुलर ग्रोथ स्टार्ट हुई थी वो साइकिल स्टार्ट हो जाती है, एक नई साइकिल स्टार्ट हो जाती है। ये घटना घटती है अगर ये फर्टिलाइज नहीं होता है, ठीक है। और अगर फर्टिलाइजेशन हो जाता है, if the secondary oocyte is fertilised, और अगर ये फर्टिलाइज हो गया है तब क्या होगा? If it is fertilized and begin to divide, ठीक है, if the secondary oocyte fertilise हो गया और डिवाइड करना शुरू कर दिया उसने, उस समय corpus luteum persist past its normal 2 week, यानी कि अब वो 2 हफ्ते के बाद भी टिका रहता है, अब वो कॉर्पस ल्यूटियम एल्बिकेंस में नहीं बदलेगा, ठीक है। इट इज रेस्क्यूड फ्रॉम, बचता कैसे है ये, क्यों नहीं टूटा? क्योंकि इसको बचा लिया जाता है फ्रॉम डीजनरेशन, टूटने से, खत्म होने से, by human chorionic gonadotropin hormone. अगर क्वेश्चन आता है भाई अब क्यों नहीं टूटा, तो एक हार्मोन रिलीज होता है कहां से? आ, कोरियोन से। कोरियोन क्या होता है? एम्ब्रियो के ऊपर की एक परत होती है, तो ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन, ठीक है ना। This hormone is produced by the chorion, the outermost membrane around the embryo. मतलब जब ये जायगोट था तो इसके ऊपर एक सबसे ऊपर की लेयर होगी, उसको हम लोग क्या कहते हैं? कोरियोन। इस कोरियोन के द्वारा एक, अ, हार्मोन रिलीज किया जाता है जिसे हम कहते हैं ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? ओके। <clears throat> तो कोरियोन क्या होता है? एम्ब्रियो के ऊपर की आउटरमोस्ट लेयर होती है। Chorion of the embryo beginning about 8 days after fertilization. ये जो कोरियन होता है फर्टिलाइजेशन के 8 दिन के बाद बनना शुरू हो जाता है, ठीक है। Like L H, H C G stimulate the, L H की तरह ही ह्यूमन एच सी जी जो होता है वो स्टिमुलेट करता है secretory activity of corpus luteum. जिस तरह से एल एच क्या कर रहा था, उसे एक्टिवेट कर रहा था कि भाई और प्रोजेस्टेरोन निकालो और एस्ट्रोजन निकालो, इसी तरीके से एच सी, जो एच सी जी है ये कॉर्पस ल्यूटियम को और क्या करता है, फिर से ये भी उकसाने लगता है भाई और निकालो, अब तो प्रेगनेंसी होने वाली है, ठीक है। The presence of HCG in maternal blood और urine is an indicator of pregnancy. ये जो किट आती है प्रेगनेंसी वाली, प्रेगा न्यूज है ना, जो किट आती है जिससे हम चेक करते हैं, यूरिन के 3 ड्रॉप डालते हैं तो उसमें लाइनें आ जाती हैं, उ-, उसके पीछे वजह यही है। ये जो ह्यूमन कोरियोनिक ग्रो, आ, ये जो एचसीजी हार्मोन है ये यूरिन में और ब्लड में पाया जाने लगता है। तो होता क्या है, इसी से रिएक्ट करता हुआ उसमें स्ट्रिप बना दी जाती है। अगर ये हार्मोन होगा तो उससे क्या करेगा, रिएक्ट करता है और कलर दे देता है, ठीक है। तो ये हार्मोन्स यूरिन में आना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। इससे हम प्रेगनेंसी का चेक कराते हैं।
ओके, अब ये तो बात हो गई फर्टिलाइज हुआ और फर्टिलाइज मतलब फर्टिलाइज हुआ, फर्टिलाइज नहीं हुआ तो ओवरी के अंदर क्या क्या घटनाएं घटी। प्लस, आ, कॉर्पस ल्यूटियम एक केस में खत्म हो जाता है, एक केस में बच जाता है। अब अल्टीमेटली यूट्रस में क्या हो रहा है, अब कॉर्पस ल्यूटियम तो बचा हुआ है कि नहीं बचा हुआ इस पर डिपेंड करेगा। Progesterone and oestrogen produced by the corpus luteum promote growth, coiling of the endometrial gland, vascularisation of the superficial endometrium and thickening of the endometrium. अभी कहानी क्या चल रही है, ओवुलेशन हो चुका है और हम बात अभी वो नॉर्मल बात चल रही है कि ओवुलेशन होने के बाद ग्राफियन फॉलिकल किसमें कन्वर्ट हो गया है, कॉर्पस ल्यूटियम में। तो उसके अंदर से जो हार्मोन्स निकल रहे हैं प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन, वो क्या कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं किसी ग्रोथ को, coiling of the endometrial glands, उसके अंदर ग्लैंड्स बन रही हैं, वस्कुलराइजेशन, उसके अंदर आर्टरीज वगैरह और ज्यादा बन रही हैं of the superficial endometrium and thickening of the endometrium, और ज्यादा उसकी मोटाई बढ़ रही है और वो लगभग कितनी हो जाती है, 12 से 18 एमएम की हो जाती है। सोचो 18 एमएम काफी मोटी लेयर होती है, स्केल से नापो लगभग 2 सेंटीमीटर मोटी लेयर हो जाती है ये। 18 एमएम लगभग 2 सेंटीमीटर लेयर थिकनेस होने जा रही है, 2 सेंटीमीटर काफी मोटा होता है, ठीक है। अब because of the secretory activity of endometrial glands, जो एंडोमेट्रियल ग्लैंड्स हैं उनकी क्या है सिक्रेटरी, वो काफी सारी चीजें सिक्रीट करती हैं, विच बिगिन टू सिक्रीट। जो यूट्रस के अंदर एंडोमेट्रियम के अंदर जो ग्लैंड्स हैं वो क्या क्या सिक्रीट कर रही हैं, ग्लाइकोजन, ठीक है। This period is called secretory phase, और इसी वजह से इसको हम लोग क्या कहते हैं, सिक्रेटरी फेज कहते हैं। तो एक नाम पड़ता है ओवेरियन साइकिल की वजह से, दूसरा नाम पड़ता है उस फेज का किसकी वजह से, यूट्रिन साइकिल की वजह से। Secretory phase of the uterine cycle, this preparatory changes peak about 1 week after ovulation. Ovulation होने के बाद ये लगभग एक हफ्ते तक चलता रहता है और एक हफ्ते के अंदर ये सब चीजें हो जाती हैं। At the time of fertilised ovum might arrive in the uterus, ठीक है। इस संभावना में ये सारी ग्रोथ होती है कि शायद फर्टिलाइज्ड ओवम आएगा और उसको चिपकेगा। If fertilise does not occur, ये तो वो हो रही है घटना है कि हाँ ओवम आएगा चिपकेगा फर्टिलाइज्ड ओवम। अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, the level of progesterone and oestrogen decline. क्यों डिक्लाइन हो गया था? क्योंकि कॉर्पस ल्यूटियम ब्रेक कर जाता है। Due to degeneration of the corpus luteum, withdrawal of progesterone and oestrogen causes menstruation. और जैसे ही इनका लेवल गिरेगा प्रोजेस्ट्रॉन का और एस्ट्रोजन का, वैसे ही क्या होगा, बताया था प्रोस्टाग्लैंडिन वाली पूरी कहानी होती है, तो मेंस्ट्रुएशन फिर स्टार्ट होते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये बेटा फिर कह रहा हूं, तीन घटनाएं बहुत कायदे से इन्हें ध्यान में रखना है। अब इसको फटाफट अगर मैं क्या करूं, समरी में ले, ठीक है, <laughs> है ना, कुछ लोग सोच रहे बहुत बहुत लंबा लेक्चर हो गया बेटा, करना पड़ा, ये छोटा सा टॉपिक था। अभी तुम देखोगे अगर मैं डायरेक्ट चाहता तो ना इसको बता देता मैं, बट फिर समझ में नहीं आता। अब समझो बात को, ठीक है, बस 10 मिनट और। मेंस्ट्रुअल फेज क्या होता है? The cycle start with menstrual phase, पढ़ा बताया था मैंने, मेंस्ट्रुअल फेज से साइकिल स्टार्ट होती है, तीन से पांच दिन रहती है। Menstruation only occur if ovum is not fertilise, अगर ओवम फर्टिलाइज नहीं होगा तो ही Menstruation होगा, which result in breakdown of endometrial lining of the uterus. और ये किसकी वजह से होता है? एंडोमेट्रियल लाइनिंग के टूटने की वजह से ये Menstruation हो रहा है, पीरियड्स हो रहे हैं। सारी कहानी आ गई, लेकिन ऐसी बता देता बेटा तो कहानी बिल्कुल समझ में नहीं आता कि ये प्रोसेस चल क्या रही है। प्लस अंदर के जो क्वेश्चन आते हैं वो नहीं कर पाते। तीन नंबर में क्वेश्चन आएगा तो समरी लिख के आया ना, अगर समझ में आ गई है तो। और डिटेल में लिखना चाहते हो तो और डिटेल में लिख देना। फॉलिकुलर फेज और प्रोलाइफरेटिव फेज। अब फॉलिकुलर फेज किसकी वजह से? ओवेरियन साइकिल की वजह से। और प्रोलाइफरेटिव फेज किसकी वजह से? यूट्रिन साइकिल की वजह से। The menstrual phase followed by follicular phase. Menstruation के बाद क्या आता है? फॉलिकुलर फेज आता है। प्राइमरी फॉलिकल ग्रोथ, देखो दोनों का जिक्र हो रहा है, प्राइमरी फॉलिकल ग्रो करना स्टार्ट करते हैं to become Graafian follicle and simultaneously, और साथ साथ में एंडोमेट्रियम ऑफ यूट्रस रीजनरेट, वापस से रीजनरेट होती है थ्रू प्रोलाइफरेशन। कौन से हार्मोन रोल प्ले कर रहे हैं? LH and FSH increase in this phase and attain peak level in the middle of cycle 14 day. तो सारी कहानी यहाँ पे मेंशन है शॉर्ट में, ठीक है। Increase in LH induces rupture of Graafian follicle and thereby the release of ovum. LH के बढ़ने की वजह से ग्राफियन फॉलिकल टूटता है और ओवम रिलीज होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? ओवुलेशन कहते हैं। समझ में आ रही है कहानी? रिपीट कर लेना बेटा लेक्चर, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन हाँ क्लियर हो जाएगा एक ही बार में। ल्यूटियल फेज और secretory phase. Ovulation is followed by luteal phase. Ovulation के बाद क्या होगा? ल्यूटियल फेज। ल्यूटियल फेज में क्या बनता है? कॉर्पस ल्यूटियम बनता है हमारा। In this phase ruptured Graafian follicle changes to corpus luteum. जो रप्चर ग्राफियन फॉलिकल है किसमें बदल जाता था? कॉर्पस ल्यूटियम में। Corpus luteum secrete large amount of progesterone which is essential for maintenance of endometrium. तो साफ साफ मेंशन है, ईस्ट्रोजन भी सिक्रीट करता है लेकिन प्रोजेस्ट्रॉन का मेन रोल होता है, तो आंसर प्रोजेस्ट्रॉन आएगा इसका, ठीक है। Endometrium is essential for implantation of fertilized ovum. Implantation मैंने बताया था, ओ, आ, जाग, जो फर्टिलाइज्ड ओवम होता है, जाइगोट होता है, उसका जाकर के एंडोमेट्रियम लेयर से चिपकना। And other events of pregnancy. अभी इंप्लांटेशन वगैरह लास्ट लेक्चर में सब कवर अप हो जाएगा। If fertilization does not occur at corpus luteum, अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, द कॉर्पस ल्यूटियम डिजनरेट, वो टूट जाएगा। This causes disintegration of endometrium leading to menstruation. अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता तो कॉर्पस ल्यूटियम किसमें बदल जाता है? एल्बिकेंस में, और फिर प्रोजेस्टेरोन का लेवल डाउन हो जाता है, जिसकी वजह से फाइनली एंडोमेट्रियम लेयर भी टूटना शुरू हो जाती है और Menstruation स्टार्ट हो जाते हैं, ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। This is all about the summary. लेकिन समरी में अब मैं डायरेक्ट बताता समरी तो कुछ भी समझ में नहीं आता, पल्ले नहीं पड़ता, तो इसीलिए पूरी डिटेलिंग जरूरी थी। और अगर पांच नंबर में आता है तो ऊपर वाला डिटेलिंग लिखो, वहां से शॉर्ट नोट जैसे मैंने बताए थे वो प्रिपेयर करोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, तुम्हारे डिप्लोमा के पर्पज से तुम्हें थोड़ी डिटेलिंग आनी चाहिए। क्लियर है बेटा?
ओके, तो उम्मीद कर रहा हूँ लेक्चर थोड़ा सा लेंदी रहा, छोटा हो सकता था लेकिन फिर अच्छा नहीं लगता, मज़ा नहीं आता, चीज़ें समझ में नहीं आती हैं। ठीक है, तो फिर कह रहा हूँ उसे पढ़ना है, रिवाइज करना है। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है, and this is the app, ठीक है, जिसका आप यूज़ कर सकते हो अपनी तैयारी करने के लिए। और सबसे ज़रूरी चीज़, पढ़ना है और रिवाइज करना है। All the best.